नमस्कार, जय CLC. मैं समर चौधरी और आज मेरे साथ सुनील सर हैं।
जी सर,
तो सर सबसे पहले Tecno 24 एस्पिरेंट्स का welcome to the video solution.
बिल्कुल,
और एक बहुत अच्छा एग्जाम अपन ने पाँच नवंबर को कंडक्ट करा है सात स्टेट में, जिसमें अपने को पेरेंट्स और बच्चों का एक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला, तो बहुत शानदार, बिल्कुल सर।
बहुत शानदार।
तो और आप क्या कहना चाहोगे सर?
समर सर, सबसे मेन चीज़ है कि पहली बार इतना बड़ा एग्जाम कंडक्ट हुआ, सेवन स्टेट में कंडक्ट हुआ, one lakh thirty eight thousand plus students इसके एस्पायरेंट्स बने, इसके भागीदार बने।
बिल्कुल सर, बिल्कुल sir, बिल्कुल सर।
और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा उन सभी पेरेंट्स का जो अपने बच्चे को एक स्वर्णिम भविष्य की ओर आगे ले जाने के लिए इस पहले कदम के भागीदार बने हैं। तो जितनी सोच बड़ी होगी उतने ही आपके बच्चे के पंख भी फैलते जाएंगे, उतना ही बड़ा उसका मुकाम भी हासिल होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम धन्यवाद देना चाहेंगे उन सभी Tecno 24 एस्पायरेंट्स का, उन सभी पेरेंट्स का जिन्होंने CLC के ऊपर विश्वास किया और बिल्कुल Tecno 24 के लिए रजिस्टर करवाया।
और अपने बच्चे को रजिस्टर कराया Tecno 24 के लिए।
प्रतिभाओं को तलाश कर तराशने के इस महाअभियान में जो क्लास फिफ्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट के लिए कंडक्ट करवाया गया, उन सभी स्टूडेंट को CLC की तरफ से पहले से ही कॉन्ग्रेचुलेशन और जल्द ही उनका रिजल्ट भी डिक्लेयर होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं इस वीडियो सॉल्यूशन में आपको क्या-क्या मिलने वाला है। आपका जो भी पेपर रहा, उसके जो भी कंटेंट थे, जो भी सब्जेक्ट थे, उसका complete depth wise video solution मिलेगा आपको। और इस पेपर की खास बात जो बच्चों के द्वारा हमें मालूम हुई वो बात थी कि टोटली एनसीईआरटी बेस्ड पेपर होना, एग्जाम ओरिएंटेड पेपर होना। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट सर जिन्होंने पहली बार ओएमआर को अप्रोच किया था, पहली बार ओएमआर बेस्ड पेपर दिया था, तो कहीं ना कहीं एक रास्ता और माइंड का जो एक्सपेंशन है इस चीज़ों को लेकर कि ओएमआर बेस्ड पेपर कैसे होते हैं और कॉम्पिटेटिव अप्रोच कैसी होती है।
बिल्कुल बिल्कुल सर। एक, एक कंपटीशन में आप एग्जाम कैसे देते हैं, सात स्टेट के बच्चों के साथ अपनी क्लास के एग्जाम दे रहे हैं कि बाईस नवंबर को रिजल्ट डिक्लेयर होगा, तो आपको ये पता लगेगा कि मैं सात स्टेट में मेरी क्लास में बच्चों में कहाँ खड़ा हूँ।
एग्जैक्टली, बिल्कुल, एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो एक बच्चे के लिए बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस रहेगा, एक अच्छा प्लेटफॉर्म अपन ने दिया है बच्चे को, तो बच्चे के लिए भी बहुत बेनिफिशियल रहेगा।
बिल्कुल,
प्लस आपको पता ही है कि एग्जाम के साथ में अपन एक डिटेल्ड वाइज अपन मार्कशीट प्रोवाइड कराएंगे, उस बच्चे को पता लगेगा कि इस इस टॉपिक से मेरे सवाल आए थे, कौन सा टॉपिक मेरा कमज़ोर है, कौन सा मेरा स्ट्रॉन्ग है, कि जब मेरे, मेरी क्लास का जब मेरा एनुअल एग्जाम होगा या जो इलेवन ट्वेल्थ का बच्चा जब मेरा NEET का एग्जाम होगा या JEE का एग्जाम होगा, तो मुझे कौन से टॉपिक्स पर और ध्यान देना है, मेन फोकस कौन और किस टॉपिक पे करना है।
हम्म, एग्जैक्टली, हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, जब मेन फोकस कौन से टॉपिक पे है। और सबसे खास बात ये भी रही कि बच्चों ने जो सिलेबस पढ़ा था ना अपने स्कूल में, उसी के ऊपर बेस्ड ये पेपर कंडक्ट करवाया गया। अभी जो रिमेनिंग सिलेबस है उससे कोई भी सिंगल क्वेश्चन भी नहीं होना, ये बच्चे के अंदर फिर से एक कॉन्फिडेंस के लेवल को अराइज करता है।
बिल्कुल सर।
तो रिजल्ट डिक्लेरेशन डेट के बारे में और जो आंसर की अपलोड हुई, आज ये वीडियो सॉल्यूशन हो रहा है, एक बार मैं फिर से चाहूँगा कि इनकी डेट्स क्या-क्या रहेंगी सर।
अपन ने पाँच नवंबर शाम पाँच बजे Tecno 24 की आंसर की अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर दी थी।
जी
आज 8 नवंबर रात को 8 बजे कंप्लीट पेपर का solution in English and Hindi medium separately अपन अपने CLC Sikar के यूट्यूब चैनल पे अपलोड करने जा रहे हैं।
दोनों मीडियम बिल्कुल
और उसके बाद 22 नवंबर को अपन Tecno 24 का 5 बजे रिजल्ट डिक्लेयर करने वाले हैं, मेगा अनाउंसमेंट हो जाएगा।
मेगा मेगा अनाउंसमेंट होने जा रहा है। आपने क्या जीता है, क्या कैश जीता है, क्या स्कॉलरशिप आपको मिलने वाली है, इस सब का अनाउंसमेंट मैं कहना चाहूंगा एक कुबेर का खजाना है जो 22 तारीख को खोला जाएगा और आपने उसमें क्या-क्या भागीदारी निभाई है वो सब कुछ।
बिल्कुल सर, और आपने बिल्कुल sir. So all the best for your result.
All the best.
Thank you. जय CLC.
Hello student, myself Kuldeep Rathod, Team Mathematics CLC Sikar. We are going to discuss the mathematics section of Techno 2024 for class 8th. So first question, which of the following fraction is the smallest? Here we can say then in these two fractions 7, 9, 7 upon 6, 7 upon 9. So 7 upon 9, 7 upon 9 is the smaller, and 4 by 5 and 4 by 7, so 4 by 7 is the smaller. Now we have to check which one of these two is smaller. So 7 by 9 and 4 by 7. Now multiply this by 7 and this by 9. Denominator is same, so it is 49 upon 63 and it is 28 upon 63. Which is smaller? 28 upon 63 is smaller. 28 upon 63 is similar to 4 by 7. So 4 by 7 is the correct answer. Now question number second, if n and m and n are positive integer and m minus n is an even, m minus n is even, we can say both m and n are either even or odd. Both are either even or odd. So m square minus n square will be will be always divisible by so m square and n square can be written as m minus n and m plus n. Here it is given that m minus n is an even number, so we can write this at 2k. M and n both are either even or odd. If we add two odd or two even, then we get also an even number. So m plus n is also an even number. Let's say 2k dash. So it is the product of 2k and 2k dash. So 2 into 2 4, k into k dash. This number is always divisible by 4. So 4 is the correct answer. First option is the correct. How many 1 by 6 together makes? Let's say x, x time x into 1 by 6 is equals to 41 and 2 by 3. 41 into 3 means it is equals to 3 और 4 12, 12 plus 2 123 और 125, x by 6, 3 2 12 6 और 2 into 125 is equals to 250. 250 is the correct answer. So third option is the correct. Now question number 4. The ratio of two number are 10 ratio 7 and their difference is 10 105. Let's say number are A and B. A by B equal to 10 upon 7 and A minus B equal to 105. Value of A is 10b by 7. Put here 10b upon 7 minus B equal to 105. So 10b by 7 minus B is 3b by 7 equal to 105. So after dividing 3, dividing by 3, we will get 3 5. So B equal to 7 into 35, that is 5 245, that is 245. So B is 245 and A, A is equals to 10 upon 7 into 245, that is 7 350, 350. So A equal to 350 and B equal to 245. So 350 plus 245, it is equals to 5 9 5 595. So option number 1 is the correct answer. Now question number 5. A number consists of two digits such that digits, let's say number is, that number is 10a plus b. We have to assume that two num-, two digit number, we can write that number in as 10a plus b, such that digits in the 10 place, digits in the 10 place is a and digits in unit place is b. So digits in the 10 place is less than 2 by the digits in unit place. So a is equals to b minus 2, equation number 1. Now 3 times the number, 3 times the number is added, added to 6 by 7 times, 6 by 7 time the number obtained by reversing the digit. Reversing the digit means 10b plus a is equals to 108, multiplied it by 7. This will become 21 into 10a plus b, 6 into 10b plus a equal to 7, 756. 10, 21 into 10, 210a plus 21b plus 60b plus 6a equal to 756. So here 210a or 6 means 216, 21b plus 60b means 81b equal to 756. Now put the value of A here, 216 A B minus 2 plus 81B equal to 756. 216B minus 6 to 12, 3 and 4 plus 81B equal to 756. If we add 81 and 216, we get 7 9 297 equal to 432 is transferred into the right hand side, 8 8 11 11 88 into B. So B is equals to value of the B 1188 upon 297. If we multiply it with 4, it will give 4. B equal to 4. If B is equals to 4, then A is equals to 4 minus 2. So it is A equal to 2. Now sum of these digits, it is 6. Option number third is the correct answer. Question number 6. A TV and VCR together cost, let's say cost of TV is X and cost of VCR is Y. So X plus Y equal to 35000, 35,000. Cost of TV is 1 by 2 times then VCR. TV की cost X, so X equals to 1 and 1 by 2 times Y. So X equal to 3 by 2 Y. Put this value of X into the equation number 1. So 3 by 2 Y plus Y equal to 35,000. Means 5 by 2 Y, 5 by 2 Y equal to 35,000. So value of Y is 14,000. 7 triple zero. So Y equal to 2 into 7000, 14,000. Then the cost of VCR, cost of VCR is Y, that is 14,000. So option number 2 is the correct answer. Now by which smallest number should be multiplied so that it become a perfect square number? So we have to find out the prime factorizes prime factors of this number 20184. We have to become make it perfect square, divide it by 4 because it is divisible by 4. 5 0 4 and 6. Now again it is divisible by 2, 25 2 3.
4 or 8 12. So it is also divisible by 3. 3 8 24 and 3 4 12, 3 1 3. 12 plus 1 13 is 8 4 1 21 21 1 2 31 1 3 0 3 41 1 4 3 3 9 27 29 into 29. You have to check that 841 is square or not. 9 18 18 और 8 कितना हो जाएगा 26 0 and 9 to 18 carry 1 4 and 5. Yes, it is the square of 29. So it will become 4 into 2 into 3 into 29 square. So it will become perfect square number if it has a 2 and also a 3. So we have to multiply it by minimum, that is 6. So option number 4th is the correct answer. Now question number 8th, ABCD is a rhombus. Okay, ABCD is a rhombus means AB equal to 10, 10, 10. Now find AC. AC. Here we can say that diagonal of rhombus intersect each other at midpoint and sorry perpendicularly. So it is 8, let's say its side is x and this is also x. 8 square plus x square in triangle, let's say this point is M, DMC in triangle DMC. By Pythagoras theorem means DM square plus MC square equal to DC square. DM means 8, 8 square plus MC means x square equal to 10 square. So it is 64 plus it is x square equal to 100. So x square equal to 100 minus 64, that is equals to 36. X square equal to 36 means x equal to 6. If x equal to 6, then AC equal to x plus x means 2x. So 2x equal to 12 and that is equals to AC. So option number 3 is the correct answer.
Now the exterior angles of quadrilateral are m plus 1, 2m plus 3, 4m plus. Sum of all the exterior angle of any polygon is equals to 180 degree. So we have to apply this condition m plus 1, 2m plus 3, 4m plus 5, 5m plus 6 is equals to 180 degree. Now 180 degree means 360 degree. Here m, 2m, 4m, 5m, that is equals to 6 and 6, 12m. 1, 3, 4, 4 or 5, 9, 9 or 5, 6, 15m is equals to 360, 15 m. It is divisible by 3. So 4m plus 5 equal to 120. Now 4m equal to 4m equal to 125 in means 115. So m equal to 115 upon 4. Now we have to find out the angles. M plus 1 means 115. So it will divide, we have to divide this by m 4 8 3 35, 35 8 time 2 32 3 0 point seven five, 28.75. Value of m is 28.75. So m plus 1 is the first angle, that is 29.75. Other angle you can calculate by this, putting the value of m as 115 upon 4. So option number 4 will be correct answer. The length of diagonal of a rhombus are 16 and 12 centimeter. What is the perimeter? We can clearly see that diagonals of rhombus are always intersect at midpoint and perpendicularly. So it is 16 and 12. 16 means 8, 8 and 12 means 6, 6. So in this triangle, if we use Pythagoras theorem, then 8 square plus 6 square is equals to 64 plus 36, and root of this is equals to side of rhombus. 64 plus 36 is equals to 100 and root of 100 is equals to 10. So side is 10. If side is 10, then all the four side is equals to 10. So perimeter is 10 plus 10 plus 10 plus 10, that is equals to 40 centimeter. So option number 2 is correct. Now in the fig given figure, line EC C is drawn parallel to BD. It, this is the line parallel to BD. If angle BAD, BAD is 120 degree.
It is 120 degree. Okay. ABD, ABD, it is 1, it is 30 degree, 30. So we know that AB, this angle plus this angle, this wall angle is equals to 180. So 120, so it is 30, so it is also 30. If it is 30, then this angle is also 30 degree because DE and C are parallel. ADC, ADC, no, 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 sorry, it is not a parallelogram. This is not a parallelogram. This is not a parallelogram, so this cannot be 30 degree. No. ADC, ADC, this angle is equals to 70 degree. And BCD, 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 which angle is the BCD? This angle is the BCD. This is 60 degree. So in this quadrilateral, at angle at point A 120, at point D 70, at n at point C it is 60. Let's say this angle is x, so at B it is 30 plus x, that is equals to 360, because sum of all interior angles in a quadrilateral is equals to 360 degree. So this is 120 plus 60 180, and this is 100, 180 plus 100 280 plus x is equals to 360. So x is equals to 80 degree. So if it is x equal to 80 degree, then this is also 80 degree. Now DBC, DBC, we have to find this angle x. Okay, you want to ask x, that is 80 degree. So option number 2 is correct. Now the degree of polynomial is, if we take x as common from the numerator, then it will become x, x plus 8x square plus 2 plus 6x cube upon 2x. X and x is cancelled out, so it will become x by 2 plus 4x square plus 1 plus 3x cube. So here highest power of the polynomial, highest power of the variable x, that is 3. So degree of the polynomial is 3. So option number 1 is correct. If a plus b equal to 10, a plus a square plus b square equal to 58, then find. We can clearly see in the identity that a plus b whole square equal to a square plus b square plus 2ab.
These two values are given, so we can find the value of A and B, AB. So 10 square equal to 58 plus 2ab. 10 square means 100, 100, 58 is transferred in LHS equal to 2ab. 58 means 42 equal to 2ab. So value of the AB is 21. Now if we want to find out the A cube plus B cube, then we have to use the identity that A plus B all cube equal to A cube plus B cube plus 3ab into A plus B. A plus B whole cube means A cube and 10 cube equal to A cube plus B cube plus 3 into AB. AB means 21 and A plus B means 10. So it is 1000 equal to A cube plus B cube plus 21 into 3, that is 63, 63 into 10, 630. So value of A cube plus B cube is equals to 1000 minus 63, 630. So that will give you the value just third 370. 370 is the final answer. It is given in the option number 3. Find the value. It is the 0.79 whole cube and second one is the 0.21 whole cube. In denominator it is given 0.79 whole square minus 0.79 into 0.21 plus 0.21 whole square. Let's say this is as A and it is B. So it will become A cube plus B cube upon A square plus B, sorry, B square minus AB plus B square. A cube plus B cube is written as A plus B into A square minus AB plus B square, and the denominator is also the second factor, this one is this, cancel each other. A plus B, A plus B means A is equals to 0.79 and B is equals to 0.21. So it will become 1. So option number first is the correct answer. Now which of the following is the greatest? In these four, it is 7 square, 343 is the 7 cube. So 7 minus 3, that is equals to 7. It is the 7 square power 3 by 2. It will become 7 power 3 means 343, and 343 if we multiply it by 7, then this is the 7 power 4, multiply by minus 1 by 4, and this will become 1 by 7. So highest number is the 343, that is in the option 2.
If 2 power root n, 2 power n and then root of 2 power n is equals to 1024. So we can say that 2 power n by 2 equal to 1024. 1024 is the power of 2, that is 10. Okay. 2 power n by 2 equal to 2 power 10. 2 power 10 is 1024. So n by 2 is equals to 10. So n equal to 20. If n equal to 20, then we can put, we have to put this n equal to 20 in the fraction expression, 20 upon 4 minus 4, that is 3 power 5 minus 4, it is equals to 3 power 1, and finally it will become 3. So option number 1 is correct. Now question number 17, if x and y, then x upon y or x minus y and y upon x power y minus x. X upon y means 2 by 4 and power x minus y 2 minus 4 plus y upon x means 4 upon 2 and power 4 minus 2. It is 1 by 2 the power minus 2 and 4 by 2 means 2 power 2. 1 by 2 power minus 2 means 2 power minus 1 all power minus 2 plus 2 power 2 means 4. 2 power minus 1 minus 2 मिलेंगे when meet, then it will give 2 power 2 plus 2 power 2, that is 4. 4 plus 4 is equals to 8. Now option number second is the correct answer. Now 18 number question, if 2 power minus m into 1 upon 2 power m equal to 1 by 4, 2 power minus m can be written as 2 power m equal to 1 upon 4 power 4. 1 upon 2 power m यानी 2 power 2m equal to 1 upon 2 square. So by comparing 2m equal to 2, so m equal to 1. If m equal to 1, then we can write m value of m as 1 here. 4 power m means 1 overall power 1 by 2 plus 1 upon 5 power 1 and power minus 1. 5 1 upon 5 power minus 1 means 5 power 1 or 4 power 1 by root 2 means root of 4, that is 4, sorry 2, and that is 4 and 1 by 14. 5 plus 2 means 7, 7 into 1 by 14, it will give 1 by 2, 1 by 2, that is in the option number 1. Which of the following is perfect square as well as perfect cube? 81, it is the square of 9, 9 square, 9 square it not the perfect cube. 125, 125 is the 5 cube, not the square. So this is also not correct option. 64 is the square of 8 and cube of 4. So this is the correct answer.
The least possible, the least possible value of O, A for which 90 into A is a perfect cube. 90 into A, we can write 90 as 9 into 10, that is 3 square into 2 into 5 into A. If we want to make it perfect cube, we have to multiply it by some numbers. For least value of A, that it will be multiplied by 3 and 2 square into 5 square. Otherwise, it cannot be a perfect cube. 3 square, 3 into 2 square means 120, sorry 12 into, sorry 12, 2 into 5 10, 10 square 100, so 3 into 100, that will become 300. So we have to multiply it by 300. 90 into 300, it will become a perfect square number. Now question number 21, 7 two nine point seven two nine, seven two nine point four zero nine six, and it is the perfect 729 9 81 into 9. Okay, if we write it as 729 upon 10 and 4096 into 40. Okay, it is the cube root. 10 to 10 cancel. 729 is the cube of 9, 9 cube. 1000 is the cube of 10, and 10, 4096, it is the power of 2, that is 12, 12 power of 2. 12 power 2 means it is the cube of 16, I think 16. So if we apply 1 by 3 power, so it will become 9, it will become 10, and last that is 2 power 4, that is 16. 9 into 10, 10 means 5, and that is denominator 8. 9 into 5, that is 45 upon 8. If we divide 45 by 8, 5, 5.625 something. Second number option is the correct answer. After dividing we get 5.625, that is only option. In question number 22 we can see that a cube, b cube, c cube minus 3ab c, it is equals to a cube plus b cube plus c cube minus 3abc is equals to a plus b plus c into a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus c, that is equals to A plus B plus C into 1 by 2 time A minus B square, B minus C square and C minus A square. Now A is equals to 3 3 3, B is equals to 3 3 3 and C is equals to 3 3 4. Now A plus B plus C is 3 3 3 plus 3 3 3 plus 3 3 4 and 1 by 2. A minus B, A minus B means 0 square, B minus C means minus 1 square and C minus A is 1 square. 1 square 1 square means 2, 1 by 2 into 2 that is 1 and it is 1000, 1000 into 1. So it is equals to 1000 and we have to find out the cube root. Cube root of 1000 is equals to 10. So our answer is 10, option number 3. Now question number 23. A student was asked to asked to divide a number by 6. So we, let's say number is A and add 12 to the quotient. So quotient is the quotient 12. He however first added 12, A plus 12 and then divide it by 6 and get 1 1 2. So A is equals to 6 into 12, 1 1 12 into 6 minus 12, that is 6 to 12, 6 7, 67 minus 12, that is 660. So A is 660. The correct answer should have, have been. So we have to find out this value. So 660 upon 6 plus 12, 660 is 110 plus 12, it is 122. So our answer is 112. Now x plus 1 by x is equals to 3, then the value of x cube plus 1 by. So by cubing both side 3 cube, we get x cube plus 1 by x cube plus 3 into x plus 1 by x, that is 27 into 3, 343, that is 3. So x cube plus 1 by x cube equal to, sorry, it is not 3, 3 27. So 3 3 into 3 equal to 27, 27 minus 9 is equals to x cube plus 1 by x cube. So it is equals to 18. So our answer is 18, option number 3. Now question number 25. The ratio of milk and water in certain solution is 75. Solution of 75 liter is 2 ratio 1. So clearly we can see that milk is 50, 50 liter and water is 25 liter. Now how much water is to added in the solution that ratio become 1 ratio 2. So milk is 1 and water is 2. So milk is 50 and water is 100. So we have to make it 100 from 25 to we have to add 75 liter. So water is 75 liter extra added. So it will become 1 ratio 2. So first option is the correct answer. Thank you very much.
Hello friends, now we are discussing the video solution of the CLC Tecno'24 of the MAT paper 26 question that is related to the coding decoding. In a certain in a certain language, that is our in a certain code, mouse is written as P R U Q C. P R U Q C means plus 3 plus 3 as it is, 7 19 minus 3 and minus 2, 19 minus 2, 19 minus 2 17, मतलब minus plus 3 plus 3 same और minus 2 minus 2, is that clear? Then plus 3 19 और third, uh, 19 और 3 19 और 3 22 V, next 8 और 3 11, next I as it is minus 2 and minus 2, V K I D R, V K I D R. Option number first is a right answer. Okay, now second question. In a certain code language, T R E A S O N is written as R K W W I N X. Is that clear? Next, polarity is written in that way. Then firstly we'll know that the how we write such type of the logics. Then we know that, uh, plus 4 minus 4 this one, again plus 4 minus 4 this one, nine, 5 plus 4 9, 18 minus 4 9 and minus 4, sorry plus 4. Okay, then we make the sequence as the plus 4 minus 4 plus 4 minus 4 plus 4 minus 4 plus 4, as it is, that clear? Then we use that plus 4 minus 4 plus minus plus minus plus, is that clear? Then P plus T, O minus K, U plus 4, 21 plus 4 25, 12 minus 4 8, 20 plus 4 Plus 4 24, 18 minus 4 n, and y plus 4 25 plus 4 29, 29 plus c. Then in that, then we get the logic, that is plus 4 minus 4 plus 4 minus 4. Then we use that in the web. N U M B E R, plus minus plus minus plus minus. Is that clear? 14 plus 4 18, 21 minus 4 17, 15 plus uh, 13 plus 4 17, 2 minus 4, 2 minus 4, I think x, b minus 4 x, and 5 plus 4 I, or r minus 4 n. Then our answer is that N I X double Q R. Option number first is a right answer. Identify the diagram that best representative the relationship among the given classes. Musical instrument, piano and guitar. Piano and guitar both are the musical instrument. Option second is a right answer. Choose the Venn diagram given the which best represent the relation amongst the following classes: student, player and boys. Then we know that students, some students are players, players are also boys, boys student players, and students are. Then option number second is a right answer. Plus means divide, minus means multiply, divide means plus, and multiply means minus. Is that clear? Then our equation is that 36 multiply means minus 12, again multiply means minus 4, divide means plus 6, and plus means divide 2, and minus means multiply by 3. Is that clear? Then we know that according to the BODMAS rule, divided by this one is divided by 6 divided by 2 3, 3 3 is 9. This one how much? Uh, 12 and 4 16, 36 minus 16 plus this one 20, 20 plus 9 equals to 29. Okay dear. Next, in the following question, correct the equation by the interchanging the two signs. First is divide and minus, divide and minus. 6 plus 8 equals to 4 minus 4 divide 8. How is the possible? Because 14 equals to, this is the half, this one is not right, first is not right. Second, 6 divide 8, 6 divide 8, divide and divide and plus interchange, and divide means plus, 4 minus 4 equals to 8. Then we know that, uh, 6 by 8, 2 3 is 6, 2 4 is 8, 3 divided by 4 plus 4 minus 4 is not equals to 8. Divide and minus, then 6 plus 8, divide means minus and minus means divide, 4 equals to 8. This one 1, we get 1, and now we do know that how much we get, 14, 14 minus 1 equals to 8. This one is also not answer. Fourth one try, last option है 6 plus means minus 8, divide means divide he as it is रहेगा because interchange to plus and minus, and minus means plus 4 equals to 8. This one get 2. Okay dear. Now 6 minus 2 plus 4, 4 plus 4 equals to 8. Okay, option number fourth is a right. Next, in the following questions, correct the following by interchanging the two signs. Same pattern, 4 multi, इसमें plus and minus are interchange, multiply by 3 plus 6 divided by 2 plus minus 3, 12 plus 3 minus 7, 15, 15 minus 7 equals to 8. First is a right answer. What was the day of week of 26th November of 2008? 26th November 4 8 2006, 4 2 divided by 7, 30, remainder 2, 10, remainder 3, remainder 2, 2 2 4, 4. The code of the 4 is Wednesday. 49 student in the class of the Nitin gets 18th person from the starting. Nitin get 18 from the starting, who is the rank from the end? Then 18 plus x minus 1 equals to 49 student. Okay dear. Then 17x equals to 17, 2, and this one is the 3. This one is the 3, means 32. Okay dear, 32. Next, A is the 10 from the left, A is 10 from the left and B is 15 from the right. When A and B exchange their position, means, uh, the portion of the 10 from the left sits B and here A is here. Then A becomes 15 from the left, then A becomes 15 from the left. What is the new portion of the B from the right? Firstly, we calculate the total numbers of student, then left plus right minus 1, 30 minus 1, 29 total student.
whereas that B is the 10th from the left. Then 10 plus x minus 1 equals to 29. Then x equals to 9 less 10 minus 1 9, तो ये हो जाएगा 20. The position of the B from the right is 20th. Okay dear. Next, in the row of boys, A is the 10th from the left. A is the 10th from the left and B is the 9th from the right. If they interchange their position, then A is not here, B is here, but A is here. A becomes 15th from the left. A becomes 15th from the left. A becomes 15th from the A becomes 15th from the left. Next, how many boys are in the row? 15 plus 9 minus 1. So 15 plus 9 equals to 24 minus 1 equals to 23. Option number first is a right answer. In a row of boys, A is the 20th from the left and B is 16th from the right. Interchange their position. Then A is here and B, sorry, B is here and A is here, 16th and 20. Then A becomes uh, 30th from the left. A becomes 30th from the left. How many boys are there in the row? Then 30 plus 16 minus 1 equals to 45. Next, in the following question, select the related word from the given alternative. Kilometer related to the meter, matlab kilometer represents in the meter and the ton represents of the kilogram. The unit of uh, sorry, the smallest unit of the kilometer, the smaller unit of the kilometer is a meter and the ton is a kilogram. Mohan traveled westward 5 kilometer, turns left and traveled 3 kilometer, turns right and traveled 9 kilometer, then he traveled north 3 kilometer. How far is he from the starting point? 5 and 9, 14 kilometer. Is that clear? Next, Vijay start from here, his office and walk 4 kilometer towards north. Then he turned right and walk a distance of 2 meter. Then turns right and walk a distance of 6 meter. Then again turns right, again turns right and walk a distance of, again turn right and walk a distance of 2 meter. Then turn right and walk a 2 kilometer, means reach their initial. How far is he now from the starting point? Starting point means he is also on his initial position. Initial position means 0 kilometer. Okay, thank you.
Students, myself Narendra Kumar, team physics CLC Sikar.
Tecno exam class 8 के फिजिक्स सेक्शन को सोल्व करते हैं। तो question 41, which statement is not true for a force? With the help of force we change the speed of a body, we can change the shape of the body, we can make a body movable from the rest, or we can change the direction of motion of the object. So all the options are correct. So correct option will be 4. Let's move to next question. 2. Strength of force is expressed by, so it will be expressed by the magnitude of force. So correct option will be 3. Next question, if a rocket has been fired upward to launch a satellite it in orbit, name the force acting on the rocket. When a rocket is fired, then gravity applied by earth will act vertically downward and rocket will move in vertically upward direction. Then due to burning of fuel, exhaust gases which are exiting the rocket from the back side, they will provide upthrust on the rocket, due to which it will take off from the surface of earth. So one force is gravity applied by earth and second force acting on rocket will be upthrust that will be provided by the exhaust gases which are exiting from the back of rocket. So correct option gravitational force and second upthrust. So correct option will be 3. Let's move to the next question 44. Which of the following is least? Means which is less dominant? We know static friction is largest than dynamic friction and lowest value of friction will be due to rolling friction. So least means rolling friction is least, due to which invention of wheel was said to be a. Next question, easiest way to move a heavy wooden block is to put in to put to put it on a trolley and then pull the trolley. So best option will be place it on a trolley, because trolley has a wheel and where wheel there will be rolling motion, and rolling motion in rolling motion friction will be least, as we have talked in last question. So place it on the trolley because here rolling friction will work. Let's move to the next question 46. On screen always Real image is obtained, but question asked is which image cannot be obtained on screen. So virtual image cannot be obtained on the screen. Let's move to the next question. Next question, question 47. Far point of a myopic person is 80 centimeter. Far point means person is unable to see distant object. Means person is suffering from myopia. So corrective lens used will be concave. So option 1 and option 2 are directly incorrect. And concave lens have negative power. So accordingly correct answer will be 4. No need to solve. But let's solve it. Then 1 by far point minus 1 by object position will be reciprocal of focal length. Far point is 80 centimeter, but according to sign convention it will be minus sign will be used. Object position means we have to see object placed at infinity. By solving here we will get focal length equal to minus 80 centimeter, but we have to find power according to the question. So it will be found by 100 upon focal length in centimeter. By putting the value of focal length, finally we will get power minus 1.25 diopter. So correct answer will be 4. Let's move to the next question, will be 48. Main mode of heat transfer in water. Main mode of heat transfer in water will be convection. So no need to further think about it. Next question number 49. Range of temperature reading of clinical thermometer. Clinical thermometer is mainly used to know about the severity of fever, and for it correct range will be 35 degree Celsius to 42 degree Celsius. Let's move to next question 50. Distance between consecutive crest and trough. Let's this region is known as crest and that is known as trough. Distance between two consecutive crest will be equal to the wavelength, and half of it means between consecutive crest and trough it will be given as half of wavelength. So correct option will be second. Distance between consecutive crest and trough will be half of the wavelength of wave. So it will be last question of our physics section. Thanks a lot. I hope all of you have done very well.
Hello everyone. Today we discuss about, uh, Techno 2024 solution subject chemistry and question number 51.
Question number 51 is substance which cannot be broken down further by chemical reaction. Broken down further by chemical reaction, by cooling, heating और by electrolysis. मतलब किसी भी तरीके से उसको हम ब्रेक डाउन नहीं कर सकते। NaCl इजीली ब्रेक हो सकता है बेटा Na प्लस और Cl माइनस में, ये नहीं आएगा। मिक्सचर और कंपाउंड इजीली ब्रेक हो ही सकते हैं, तो बचा कौन सा फिर हमारे पास? एलिमेंट। एलिमेंट फॉर्म है जो बेटा हम किसी भी तरीके से किसी भी और आयंस वगैरह में या किसी और चीज में उसको ब्रेक अपन नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, which gas produced when metal react with acid. Metal जब एसिड से रिएक्ट करती है तो बेटा दो चीजें फॉर्म होंगी, एक होगा मेटल का सॉल्ट और साथ में बेटा गैस रिलीज होती है हाइड्रोजन। क्वेश्चन में यही पूछा है बेटा क्या होता है, कौन सी गैस प्रोड्यूस होती है, तो गैस कौन सी अपने पास में? Hydrogen. Fourth option is the correct. Next question is the reactivity, uh, sorry, correct order of increasing chemical reactivity. Correct order of increasing chemical reactivity. थोड़ा इसको ध्यान से सुनेंगे। इस क्वेश्चन के अंदर हमसे ये पूछा है कि बेटा जो भी मेटल्स हमको यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन है इनकी रिएक्टिविटी का ऑर्डर कैसे निकालें। तो कैसे निकालने के लिए मैं आपको एक सीक्वेंस बता रहा हूँ। एक सीक्वेंस होती है बेटा ये वाली, जिसमें आपके डिफरेंट डिफरेंट मेटल सब कवर हो जाएगी। Lithium, potassium, barium, calcium, sodium, magnesium, aluminium, manganese, zinc, chromium, उसके बाद में iron, cadmium, cobalt, nickel, tin, lead, hydrogen और बाकी और भी मेटल है, copper, mercury, silver, platinum, gold. इस तरीके से सीक्वेंस चलता है। ऑप्शन में हमको जो क्वेश्चन में मेटल जो दे रखी है वो दे रखी है जिंक, मैग्नीशियम, आयरन और पोटेशियम। तो देखो बेटा जिंक की यदि बात करें तो ये रही जिंक, मैग्नीशियम की बात करेंगे तो ये रहा मैग्नीशियम, मैग्नीशियम के अलावा हमको दे रखा है इसमें आयरन और एक दे रखा है पोटेशियम। तो बोला हाईएस्ट रिएक्टिव, तो हाईएस्ट रिएक्टिव पहले पोटेशियम, सेकंड नंबर पे आएगा बेटा आपके मैग्नीशियम, थर्ड नंबर पे आ जाएगी जिंक, फोर्थ नंबर पे आ जाएगी आयरन। तो ये रिएक्टिविटी सीरीज बेटा ये ट्वेल्थ क्लास की एसआरपी के डेटा पे बेस्ड है और आपके बुक में भी आपको गिवन है एनसीईआरटी के अंदर। तो उसके बेस पर यदि हम सोचें इसके बारे में इसका आंसर, तो पोटेशियम हाईएस्ट, फिर मैग्नीशियम, फिर जिंक, उसके लास्ट में आयरन। तो आंसर कौन सा आएगा बेटा? Fourth. Goldsmith used the dash zone of flame with a metallic blow pipe for melting gold and silver. ये पूछा बेटा जो गोल्ड स्मिथ होते हैं वो गोल्ड और सिल्वर को मेल्ट करने के लिए फ्लेम की कौन से पार्ट का यूज करते हैं। तो जनरल सिंपल सा क्वेश्चन है, डायरेक्ट बेटा theory based question, outer most part क्यों करते हैं बेटा? आउटर मोस्ट पार्ट में कंप्लीट कंबशन का प्रोसेस होता है, हाई अमाउंट में एनर्जी रिलीज होती है, तो उस हाई अमाउंट में एनर्जी की वजह से उसका आउटर मोस्ट वाला पार्ट इन मेटल्स को मेल्ट करने के लिए यूज आता है।
Which of the following unit express fuel efficiency? बेटा फ्यूल एफिशिएंसी को हम किस यूनिट से एक्सप्रेस करते हैं? Simple database question, kilojoule per kilogram, आसान। Burning of charcoal in a closed room, बेटा क्लोज्ड रूम बोल दिया, क्लोज्ड रूम का मतलब होता है द एब्सेंस ऑफ एयर, या बोल सकते हैं द लैक ऑफ ऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन की कमी है, ऑक्सीजन की लैक है, उसमें यदि हमको चारकोल को बर्न करना है तो बेटा चारकोल जब बर्न होती है ऑक्सीजन की एब्सेंस में या कमी में, कमी के लिए मैंने उसमें आधा मोल लिख लिया, हाफ मोल आप यूज करेंगे तो यहाँ पे जो गैस बनती है वो कौन सी बनती है बेटा? कार्बन मोनोऑक्साइड, सीओ, सीओ को बोलते हैं हम carbon monoxide. Option number second. Choose the correct statement. Density of coal is less than coke, more than coke, equal to coke, equal to zero. What is the meaning difference in coal and coke? पहले उसको समझते हैं एक बार हम। यहाँ पे देखो, density of coal is more than coke. इसके अंदर बेसिकली हम ये कहेंगे कि ये जो बेटा कोक है, सॉरी कोल है, इसको बोला जाता है कि it is the impure form. Impure form मतलब बेटा कोल के अंदर जो है वो इम्प्योरिटीज प्रेजेंट होंगी, लेकिन जो कोक है ये होता है बेटा इसका प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कार्बन या प्योर फॉर्म ऑफ कार्बन। तो ये कहा जा सकता है कि कोयले के अंदर इम्प्योरिटी प्रेजेंट होने की वजह से उसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी, जिसमें ज़्यादा ज़्यादा इम्प्योरिटी उसकी डेंसिटी भी ज़्यादा, तो कोयले के अंदर इम्प्योरिटी की वजह से डेंसिटी ज़्यादा होने वाली है किसके कंपेयर में? प्योर फॉर्म के कंपेयर में। तो आंसर क्या आने वाला है बेटा इसका? Second. Petroleum is found under the, petroleum कौन सी तरह की रॉक से ऑब्टेन होता है? ऑप्शन में रॉक्स दिए तो रॉक्स का आपको आंसर देना है कि पेट्रोलियम कौन सी टाइप की रॉक से मिलता है। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, database question, the answer is sedimentary rocks. Which of the following is not a green house gas? Green house gas का मतलब क्या? कि ऐसी गैस है बेटा जो एनवायरनमेंट के, अर्थ के टेम्परेचर को इंक्रीज करने का, राइज करने का काम करती हो। उसमें बेसिकली हम CO2 काम आती है, मीथेन आती है, नाइट्रस ऑक्साइड भी काम आती है। These are considered as green house gas. पूछा है not considered as green house gas, the answer is nitrogen. Which of the following is non biodegradable pollutant? Pollutant, non biodegradable pollutant मतलब क्या है इसका कि बेटा ऐसा पॉल्यूटेंट जो कि नॉन बायोडिग्रेडेबल है, मतलब जो नेचुरली ही डिग्रेड नहीं होता, नेचुरली जो डिग्रेड नहीं हो। अब नेचुरली डिग्रेड नहीं होने वाला मटेरियल है बेटा वो डीडीटी। डीडीटी केमिकल कंपाउंड है जो कि नेचुरली डिग्रेड नहीं होता, इस वजह से इसको अपन क्या बोल रहे हैं बेटा, नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूएंट। ये अपना बेटा सॉल्यूशन था वो छोटा सा केमिस्ट्री का 10 क्वेश्चन। उम्मीद है आपके सभी क्वेश्चन सही हुए होंगे। थैंक यू। जय।
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम टेक्नो एग्जाम का सॉल्यूशन कर रहे हैं। हमारा subject bio class 8th English medium के लिए हम आज कर रहे हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which crop requires dry and cold environment? कौन सी ऐसी क्रॉप है जो ड्राई एंड कोल्ड एनवायरनमेंट को यूज करती है? डायरेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन, कि हमारे आंसर के लिए आ गया फर्स्ट ऑप्शन हमारा आंसर है। Then the next question is Rani had an uneven plot. Rani के पास अनइवन प्लॉट है of land in which water was scarce, जहाँ पे पानी की कमी है। What system could she adopt for irrigation? Irrigation की प्रोसेस के लिए कौन सा सिस्टम यूज किया जाएगा? यहाँ पे सिस्टम यूज किया जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? स्प्रिंकलर सिस्टम को यूज किया जाएगा। तो हमारा आंसर आएगा first option. Now the next question is In a classroom discussion 3 students made the following statements. यहाँ पे 3 स्टूडेंट्स हैं, शिखा, रितेश और अभिषेक। इन्होंने जो स्टेटमेंट्स दी थी उसमें से आपको निकालना क्या है आंसर में, इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपने निकालनी है उसके अंदर से। शिखा, fertilizers and chemical substances that are rich in a particular nutrient, ये तो हमारे लिए क्या हो गई, ये स्टेटमेंट तो सही स्टेटमेंट हो गई, करेक्ट स्टेटमेंट है, पर हमने निकालना क्या है इसमें से, इनकरेक्ट स्टेटमेंट के लिए निकालना है। तो Ritesh, fertilizers increase the water holding capacity of the soil, जबकि वाटर होल्डिंग कैपेसिटी वो इंक्रीज थोड़ी ना करते हैं इसके अंदर से, तो हमारा आंसर इनकरेक्ट में निकालना है। एक तो यही हो गया रितेश की स्टेटमेंट। नेक्स्ट अभिषेक, अभिषेक ने क्या बताया, fertilizers used in excess provide lots of humus. अगर एक्सेस में यूज करेंगे वो लोट ऑफ ह्यूमस प्रोवाइड करेगी कोई, बल्कि वो तो नेगेटिव बेनिफिट देके चल रही होती है। तो इनकरेक्ट आंसर कौन सा आ जाएगा, रितेश एंड अभिषेक की स्टेटमेंट आ जाएगी। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, सेकंड ऑप्शन हमारा आंसर आ गया। Now the next question is the walls of veins are not thick. Vein और आर्टरी हम ब्लड वेसल्स के लिए लेके चलते हैं कि तीन टाइप से, आर्टरी, वेन और कैपिलरीज ज्वाइनिंग के लिए। तो यहाँ पे वेन के लिए बोला कि वेन जो प्रेजेंट है वो थिक नेचर में नहीं होती as those of arteries, because क्यों नहीं होती है, the blood is in less quantity, less quantity का तो कोई रोल ही नहीं चल रहा होता इसके अंदर से। The blood is under low pressure, जबकि ब्लड कैसा हो जाएगा, लो प्रेशर के अंदर रहता है, इस वजह से क्या हो जाता है, वेन्स हैं, वेन्स के लिए क्या से हो जाएंगी, वो थिक नेचर में ना हो गए, थिन नेचर के साथ रहेंगी आर्टरीज के कंपैरिजन से। तो आंसर क्या आया हमारा, सेकंड ऑप्शन हमारा आंसर आया। Now the next question is which of the following causes hot weather wilting in plants. Hot weather wilting कैसे हो जाएगी, एक्सेस ट्रांसपिरेशन, ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस तो क्या हो रही है, एक्सेस में हो रही है, इंक्रीज में कर रही है। ट्रांसपिरेशन होता क्या है, the loss of water in the form of water vapour. अगर ट्रांसपिरेशन ज्यादा हो रही है और एब्जॉर्प्शन वाटर की नहीं की कम होगी सॉइल के सरफेस से, तो रिजल्टेंट क्या निकल के आएगा, कॉज करेगा वो हॉट वेदर के अंदर विल्टिंग में। तो फिर हमारा आंसर क्या निकल के आ रहा है यहाँ से, हमारा आंसर है यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन के लिए। Now the next question is which of the following statements are true. हमने यहाँ पे जो स्टेटमेंट बतानी है वो सही स्टेटमेंट बतानी है, ट्रू कौन सी है। First, pulmonary artery carries blood from the heart, बिल्कुल सही है ये तो। And it is called an artery and not a vein, इसको एक आर्टरी भी बोलते हैं, वेन नहीं बोलते। एक्सेप्शनल केस भी हम पढ़ के चलते हैं, ये एक एक्सेप्शनल केस है। Second, it carries carbon dioxide rich blood to the lungs, ये क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड को लंग्स तक लेके जाने का काम करता है, ये भी आंसर सही है हमारा।
Pulmonary vein carries oxygenated rich blood from lungs to the heart. ये भी बिल्कुल सही आंसर है क्योंकि एक्सेप्शनल केस हम करके चलते हैं पल्मोनरी वेन का भी। तो हमारा आंसर तो तीनों ऑप्शंस के लिए आ गया, तो यहाँ पे ऑप्शन क्या आएगा, fourth option. All the statements are true. Now the next question is dash is the method of reproduction in human beings. Direct question है बेटा, अगर पता है तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए आ जाएगा। Now the next question, the process of series of changes from larva to adult. Larva stage से एडल्ट स्टेज में कन्वर्ट होता है after embryonic development is called. उसे क्या बोलते हैं उस प्रोसेस को हम यहाँ पे मेटामॉर्फोसिस बोलते हैं उस प्रोसेस के लिए। तो आंसर आया fourth option. Now the next question, which of the following disease is caused by bacteria? Disease cause करने के लिए अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स के लिए बोल के चलते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है बैक्टीरिया के लिए, तो बैक्टीरिया में डायरेक्टली आंसर हमारा क्या निकल रहा है यहाँ से, ट्यूबरक्लोसिस, क्योंकि मलेरिया, हेपेटाइटिस बी, पोलियो इन दोनों का करते हैं तो ये वायरस के थ्रू डायरेक्टली बता के चलते हैं। मलेरिया के लिए प्लाज्मोडियम के फॉर्म के लिए बता के चलते हैं। तो हमारा आंसर क्या निकल रहा है, first option tuberculosis. Now the last question is which of the following substance is produced by an organism to prevent or reduce the spread of microorganisms. यहाँ पे बोला है प्रोड्यूस क्या किया जाएगा, प्रोडक्शन के लिए अगर हम बता के चल रहे हैं बॉडी के थ्रू, तो वो प्रोडक्शन किसकी होगी, यहाँ पे एंटीबॉडीज की प्रोडक्शन होती है, जबकि एंटीबायोटिक्स बाहर से लिए जाते हैं और एंटीसेप्टिक्स हम इनके साथ ले नहीं सकते। तो हमारा सॉल्यूशन यहाँ पे कंप्लीट हुआ। Thank you.
नमस्कार, मैं गोविंद गजानी CLC Sikar से। CLC द्वारा आयोजित CLC Tecno 2024 जो 5 नवंबर 2023 को आयोजित किया गया था। ये एग्ज़ाम पूरे भारतवर्ष में सात राज्यों के अंदर, राजस्थान सहित सात राज्यों के अंदर आयोजित किया गया, जिसमें पूरे भारत में 300 से अधिक सेंटर्स थे। काफ़ी बच्चों ने बड़े उत्साह उमंग के साथ में इस एग्ज़ाम में भागीदारी, अपनी भागीदारी पेश की थी। इस एग्ज़ाम के अंदर maths, mental abilities, physics, chemistry, bio, इनके जो क्वेश्चंस आते हैं उन वो है, उसमें हम मैथमेटिक का जो सेक्शंस है उसका क्लास एट का जो सॉल्यूशंस है वो देख रहे हैं कि आपने किस तरह से किया था, आप इससे जजमेंट कर सकते हैं आपने सही किया है, गलत किया, गलत किया है तो आपकी क्या गलती रही है, वो सारा का सारा आप इवेल्युएट कर सकते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सी सबसे छोटी आपकी बिन है, मतलब ये आपको बिन्ने दी हुई है, इन बिन्नों में से आपको पूछना चाह रहा है कि सबसे छोटी बिन कौन सी है। तो सबसे छोटी बिन के बारे में पूछना चाह रहा है, तो सबसे छोटी हम बात करते हैं यहाँ पे देखो सात बटे छह, जब भी आपका अंश हर से बड़ा आ जाए तो वो ठीक है, तो वो हमेशा वो आपकी भिन्न हमेशा क्या होगी, उस भिन्न को हम क्या बोलते हैं, अनुचित भिन्न बोलते हैं, ठीक है। और अब जिस, जिस भिन्न में आपका अंश हर से छोटा है, डेफिनेटली जो अनुचित भिन्न हमेशा उचित भिन्न से क्या होती है, बड़ी होती है। मतलब ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, मतलब सेवन अपॉन सिक्स जहां पे भी है वो गलत हो गया। अब कंपेयर करते हैं इन दोनों में, इन दोनों में कौन सा आपका आंसर बड़ा है कौन सा छोटा है, तो सेवन अपॉन नाइन और फोर अपॉन फाइव। इनको चेक करने के लिए क्या करते हैं, हम तिरछी गुणा कर देते हैं, वज्र गुणा कर देते हैं, इसको इससे गुणा किया, इसको इससे गुणा किया, ठीक है। ये क्या आ गया पैंतीस और ये क्या आ गया छत्तीस। पैंतीस और छत्तीस में पता चलता है छत्तीस बड़ा होता है, मतलब ये बड़ा होगा आपका और ये आपका छोटा होगा। ये बात समझ में आ गई। मतलब आपके फोर अपॉन फाइव सेकंड जो ऑप्शन है वो भी आपका नहीं होगा, थर्ड ऑप्शन है वो भी नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि ये भी आपका बड़ा आंसर है। उसके बाद में बात करते हैं सेवन अपॉन नाइन हो गया और एक आपका four upon seven, seven upon nine और फोर अपॉन सेवन, तिरछी गुणा की, ये क्या हो गया फोर्टी नाइन और ये कितना हो गया छत्तीस। इनमें क्या हो गया, ये बड़ा है, मतलब सेवन अपॉन नाइन नहीं हो सकता, तो सेवन अपॉन नाइन कौन सा है, ये भी नहीं हो सकता, तो option will be a fourth, चौथा ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड में दिया हुआ है m और n क्या है, धनात्मक पूर्णांक है, और m माइनस एन क्या है, सम संख्या है। M माइनस एन सम संख्या कब हो सकती है, जब m क्या हो आपका सम हो और n भी क्या हो सम हो, तब पॉसिबल है। और या फिर क्या है, m आपका क्या हो विषम हो और n भी क्या हो आपके विषम हो, तब संभव है। दो कंडीशन, जब m और n दोनों सम होंगे या m और n दोनों क्या होंगे विषम होंगे, उन दोनों कंडीशंस पे ये आपका संभव है, उसके अलावा किसी भी कंडीशन पे ये संभव नहीं होगा। ऐसा नहीं है m सम है और n विषम है संभव होगा, नहीं होगा। M विषम है n संभव है विषम है तो भी संभव नहीं होगा, दोनों सम या दोनों विषम। अब मान लो इनका एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लो ये हमारे सिक्स है और ये हमारे क्या है फोर है, सिक्स माइनस फोर कितना होता है टू, टू सम संख्या है। ये कह रहे हैं m square minus n square क्या होगी, m का स्क्वायर मतलब छह का स्क्वायर कितना हो गया छत्तीस, चार का स्क्वायर कितना हो गया सोलह, छत्तीस माइनस सोलह क्या होता है बीस, ठीक है। उसके बारे में बात करते हैं, ये तो बीस हो गया, बीस में चार का भाग जाता है निश्चित रूप से जाता है, बीस में छह का जाता है नहीं जाता, बीस में बारह का जाता है नहीं जाता, बीस में आठ का जाता है नहीं जाता। मतलब ये आपका फर्स्ट ऑप्शन ये क्या हो रहा है करेक्ट हो रहा है। अब देख लेते हैं अगर ये दोनों विषम संख्या है, मान लो m का मान, m का मान हमने ले लिया पांच और इसका मान ले लिया तीन, तो पांच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस और तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ, माइनस किया कितना हो गया आपका सोलह, सोलह आपके सोलह में चार का भाग जाता है, सोलह में आठ का भी भाग जाता है, लेकिन दोनों के दोनों रिजल्ट के अंदर चार का भाग जा रहा है, आठ का नहीं जा रहा, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका सही होगा।
ये कह रहा है कितने एक बट्टे छह मिलकर आपके इकतालीस सही दो बट्टे तीन बनाते हैं, मतलब एक बट्टे छह कितने आ गए, एन आ गए, कितना बनेगा इकतालीस सही दो बट्टे तीन। ये क्या है आपकी मिश्र भिन्न है, मिश्र भिन्न को क्या करो, अनुचित भिन्न में कन्वर्ट कर दो। इन दोनों को गुणा किया कितना हो गया एक सौ तेईस, दो जोड़ दिया एक सौ पच्चीस बट्टे तीन। ठीक है, अब इसको क्या कर दो, वज्र गुणा कर दो, तो n बराबर एक सौ पच्चीस बट्टे तीन इंटू छह, गुणा किया दो बार कितना हो गया दो सौ पचास, दो सौ पचास करेक्ट ऑप्शन होगा, दो सौ पचास third option. Question number fourth आपको क्या दिया, दो संख्याओं का अनुपात कितना दिया हुआ है दस अनुपात सात और उनका अंतर कितना दिया हुआ है एक सौ पांच। तो दो संख्या है, एक हमारी ए है और एक हमारी मान लो बी है, इनका अनुपात दिया हुआ है कितना दस अनुपात सात। उन दोनों को किसी एक क्या करो चर से गुणा करवा देते हैं, दोनों को किसी चर से गुणा किया, ये मान लो हो गया दस एक्स, ये कितना हो गया सात एक्स, इनका अंतर कितना बोल रहा है एक सौ पांच। तो क्या हो गया तीन एक्स किसका के बराबर हो गया एक सौ पांच के, तो एक्स का मान कितना आ गया, एक्स का मान आ जाएगा पैंतीस, एक्स का मान पैंतीस आ गया तो दोनों का योगफल पैंतीस यहां पे लगा दो तीन सौ पचास, पैंतीस यहां पे लगा दो कितना आ जाएगा आपका एक सौ पांच, दोनों को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा आपका, सॉरी पैंतीस को सात से गुणा करेंगे, पैंतीस को सात से गुणा करने पे कितना हो जाएगा पैंतीस इंटू सात आपका पैंतीस गुणा सात, पांच तीन दो चार, दो सौ पैंतालीस, इन दोनों को ऐड करने पे कितना हो जाएगा पांच सौ पिचानवे। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका सही होगा। ये बोल रहा है दो अंकों की एक संख्या इस प्रकार है कि दहाई का अंक इकाई के अंक से दो अधिक है, दो कम है। तो मान लो हमने मान लिया इकाई का अंक, इकाई का अंक हमारे पास कितना है एक्स है, दहाई का अंक, दहाई का अंक कितना है वाई है। तो दो अंकों की संख्या, दो अंकों की संख्या, दो अंकों की संख्या क्या बन गई, दो अंकों की संख्या बन गई दस वाई प्लस एक्स। ठीक है, ये कह रहे हैं दो अंकों की संख्या में दहाई का अंक y इकाई के अंक से x से दो अधिक है, x माइनस दो कर दिया, चलो कोई दिक्कत नहीं है। ये कह रहा है संख्या का तीन गुना मतलब दस वाई प्लस एक्स इसका तीन गुना, और अंकों के स्थान प्राप्त करने से प्राप्त संख्या का छह बटे सात गुना प्लस छह बटे सात इंटू दस एक्स प्लस वाई कितना आ रहा है? ये कह रहे हैं एक सौ आठ आ रहा है। चलो कोई दिक्कत नहीं, एक सौ आठ आने दो। एलसीएम लेंगे, एलसीएम लेंगे कितना आ जाएगा? सात, कितना हो जाएगा? सात में एक का भाग तीन, तीन को सात में एक का भाग सात, सात, सात को तीन से गुणा इक्कीस, इक्कीस को दस वाई से गुणा किया दो सौ दस वाई, इक्कीस को एक्स से गुणा किया इक्कीस एक्स, सात में सात का भाग एक, छह को दस एक्स से गुणा किया साठ एक्स, छह को वाई से गुणा किया छह वाई बराबर कितना हो गया एक सौ आठ। यहाँ पे दो सौ दस वाई और साठ वाई, दो सौ दस वाई और छह वाई कितना हो गया दो सौ सोलह वाई, इक्कीस एक्स प्लस साठ एक्स कितना हो गया इक्यासी एक्स इक्वल्स टू एक सौ आठ इंटू सात। नौ के पाड़े से ये गया, नौ की टेबल से दो और चार वाई, नौ की टेबल से नौ वाई, नौ की टेबल से एक दो इंटू सात, फिर तीन की टेबल से गया कितना हो जाएगा आठ वाई प्लस तीन, सॉरी ये हो जाएगा आपका एक्स, सॉरी तीन एक्स बराबर ये कितना हो जाएगा अट्ठाईस, ठीक है, आठ वाई। यहां से क्या करते हैं, y का जो मान है x माइनस दो पुट कर देते हैं, आठ गुणा x माइनस दो प्लस तीन एक्स बराबर अट्ठाईस, ये कितना हो जाएगा आठ एक्स माइनस सोलह प्लस तीन एक्स बराबर अट्ठाईस। यहां से क्या हो जाएगा ग्यारह एक्स बराबर कितना हो गया चौवालीस, तो x का मान कितना आ गया चार, तो y का मान y बराबर चार माइनस दो कितना हो गया दो। ये कह रहे हैं x प्लस वाई अंकों का योगफल कितना हो जाएगा दो प्लस चार कितना होगा छह, तो छह will be correct answer. छह कहां पे ऑप्शन नंबर थर्ड। ये कह रहा है एक आपका टीवी और एक वीसीआर दोनों का मूल्य कितना है पैंतीस हजार है। टीवी का मूल्य वीसीआर के मूल्य का डेढ़ गुना है, मतलब टीवी का मूल्य वीसीआर, वीसीआर मान लो कितना है, वीसीआर का मूल्य एक्स है, तो टीवी का मूल्य क्या हो जाएगा टीवी बराबर एक्स इंटू डेढ़ गुना, डेढ़ मतलब तीन बटे दो, तीन बटे दो, ठीक है। अब ये कह रहे हैं दोनों को जोड़ने पर, दोनों को जोड़ना मतलब x में तीन बटे दो एक्स जोड़ेंगे कितना आ जाएगा पैंतीस हजार, ठीक है। एलसीएम लिया कितना हो गया पांच एक्स बटे दो बराबर कितना हो गया पैंतीस हजार। यहां से क्या हो गया x बराबर कितना आ जाएगा चौदह हजार, तो चौदह हजार क्या हो जाएगी प्राइस हो जाएगी किसकी वीसीआर की। तो option number second will be correct answers.
दो हजार बीस हजार एक सौ चौरासी को किस न्यूनतम संख्या से गुणा किया जाए कि पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो। तो पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे। किसका, बीस हजार एक सौ चौरासी का। दो से भाग दिया कितना हो गया, एक जीरो जीरो नौ दो। फिर दो का भाग दिया कितना हो गया आपका पांच जीरो चार छह। फिर दो का भाग दिया कितना आ गया दो पांच दो तीन। ठीक है, अब दो का भाग नहीं जाएगा, तीन का भाग दे देते हैं। तीन का भाग दिया कितना हो गया आठ चार एक। अब उनतीस का भाग जाएगा कितनी बार, उनतीस बार। उनतीस का भाग जाएगा कितनी बार, एक बार। देखो ये जोड़ा बन गया, ये जोड़ा बन गया, दो और तीन का जोड़ा नहीं बना। दो और तीन कितना होता है छह, मतलब एक दो का जोड़ा चाहिए और एक तीन का जोड़ा चाहिए, मतलब छह से गुणा करवानी पड़ेगी। तो option number fourth will be correct answer. ABCD ये बोला हुआ एबी कितना है दस सेंटीमीटर और बीडी कितना है सोलह सेंटीमीटर। ठीक है, एबी दस है, ये सोलह है, तो हम क्या करेंगे, ये आपका अगर एसी का मान निकालना है तो सोलह का जो आपका क्या दिया हुआ है आपको समचतुर्भुज, समचतुर्भुज के विकर्ण क्या होते हैं, एक दूसरे के लंबवत होते हैं और एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, तो ये कितना हो जाएगा आठ सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये समकोण त्रिभुज के अंदर दस आठ। तो अब क्या करना है, ये इसको मान लो ए ओ ज्ञात कर लिया, ए ओ का स्क्वायर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ए बी का स्क्वायर माइनस बी ओ का स्क्वायर। तो ए ओ का स्क्वायर क्या हो जाएगा, ए बी का स्क्वायर कितना हो गया सौ और बी ओ का स्क्वायर कितना हो गया चौसठ। तो ए बी का स्क्वायर ए, ए ओ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ए ओ का स्क्वायर छत्तीस। तो ए ओ का मान कितना आ जाएगा, ए ओ बराबर छह, ए ओ छह है तो ए सी बराबर दो इंटू ए ओ कितना बारह सेंटीमीटर। तो बारह centimetre option number third will be correct answer. ये बोल रहा है ये आपके तीन कोण चार कोण दिए हुए, ये बाह्य कोण दिए हुए हैं, तो, तो हमें पता है चतुर्भुज के बाह्य कोणों का योग कितना होता है तीन सौ साठ डिग्री होता है। इन सारों को प्लस करेंगे, मतलब m प्लस एक प्लस दो एम प्लस तीन प्लस चार एम प्लस पांच प्लस पांच एम प्लस छह बराबर कितना आएगा तीन सौ साठ। एम दो एम चार एम पांच एम नौ दस ग्यारह बारह, बारह एम ये छह ग्यारह ग्यारह और दो एम प्लस तीन है एम, ये कितना हो गया आपका बारह एम हो गया। ये एक और तीन चार, चार और छह दस, दस और पांच पंद्रह, पंद्रह का उधर पक्षांतरण कर दिया, कितना हो जाएगा तीन सौ पैंतालीस। यहां से एम का मान तीन सौ पैंतालीस में पांच का सॉरी बारह का भाग दिया कितना एक एक पांच बट्टे चार, एक सौ इसमें भाग देंगे कितना आ जाएगा हमारे पास अट्ठाईस पॉइंट सात पांच, ठीक है। तो m plus one, m plus one कितना हो जाएगा? उनतीस पॉइंट सात पांच। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? है, तो ये ऑप्शन फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। समचतुर्भुजों के विकर्ण, विकर्ण कितने दिए हुए? एक दिया हुआ है सोलह सेंटीमीटर और एक दिया हुआ बारह सेंटीमीटर। ये हमारा समचतुर्भुज हो गया कोई भी। ये एक आपका सोलह सेंटीमीटर का है और ये कितना है? बारह सेंटीमीटर का है। हमें पता है समचतुर्भुज के विकर्ण परस्पर लंब समद्विभाजक करते हैं, तो ये कितना हो गया? आठ आठ, ये छह छह, ठीक है। ये सम-, समकोण बनाएगा तो समकोण के अंदर क्या हो जाएगा? आठ का स्क्वायर प्लस छह का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा? भुजा, भुजा को हमने कंसिडर कर दिया ए बी सी और डी, तो ए बी का स्क्वायर हो जाएगा चौसठ प्लस छत्तीस बराबर ए बी का स्क्वायर। यहाँ पे ए बी का मान कितना आ जाएगा? ए बी बराबर दस। और परिमाप पूछ रहा है, दस सेंटीमीटर हो गया। परिमाप, परिमाप बराबर क्या होता है? चार इंटू भुजा, मतलब चार इंटू दस कितना हो जाएगा? चालीस सेंटीमीटर। तो चालीस आपका ऑप्शन है कोई? चालीस आपका ऑप्शन नंबर सेकंड। दिए गए चित्र में आपको दिया हुआ है डी बी सी का मान चाहिए, डी बी सी, ठीक है। आपको बोला डी ए बी का मान कितना दिया हुआ है? एक सौ बीस डिग्री। आपको बोला सी ई, सी ई क्या है? बी डी के समांतर है, ये दोनों समांतर रेखा हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं है। आपको बोला A B D, A B D कितना है आपका? तीस डिग्री, तो ये भी कितना हो जाएगा? तीस हो जाएगा अगर जरूरत है तो। फिर क्या बोला A D C, A D C, A D C पूरा कितना दिया हुआ है आपको? दिया हुआ है सत्तर डिग्री, तो ये भी कितना हो जाएगा? चालीस डिग्री, क्योंकि चालीस तीस सत्तर हो जाएगा। अब क्या पूछ रहा है ये च-, आपको बोल रहा है B D C, B D C, आपको बोला है B C D, B C D कितना दिया हुआ है? साठ डिग्री। ये साठ है, ये आपका चालीस है, तो ये दोनों आपको कौन दिए हुए हैं? तो ये वाला कोण आपका आ जाएगा कितना? त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो ये आपका अस्सी डिग्री आ जाएगा। तो option number second will be correct answers. आपको बोल रहे हैं बहुपद की घात, बहुपद की घात पूछा है, अधिकतम घात क्या हो सकती है? तो हमें पता है नीचे क्या दिया हुआ है? एक्स दिया हुआ है, एक्स का भाग देंगे तो यहाँ पे क्या बच जाएगी? एक्स की घात एक, यहाँ पे क्या बच जाएगी? एक्स की घात दो, यहाँ पे क्या बच जाएगी? ये आपके अचर बन जाएगा, बच जाएगा। यहाँ पे एक्स की घात तीन, मतलब घात कितनी होगी? तीन। तो option number first will be correct. आपको बोला ए प्लस बी का मान कितना दिया हुआ है? दस, A square plus B square का मान कितना दिया हुआ है? तो ए प्लस बी बराबर कितना दिया हुआ है? दस। तो इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका भी स्क्वायर करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा? A square plus B square plus two A B बराबर सौ। इसका मान दिया हुआ है कितना? अट्ठावन, तो टू ए बी का मान कितना हो गया? एक बयालीस, तो ए बी का मान कितना हो गया? इक्कीस। अब बात करें A cube plus B cube, A cube plus B cube, इसका सूत्र बनाएंगे, क्या हो गया? ए प्लस बी का whole cube minus three A B bracket के अंदर ए प्लस बी।
ठीक है, ए प्लस बी का होल क्यूब करेंगे कितना हो जाएगा, हजार minus three into twenty one into ten, कितना हो गया, हजार माइनस छह सौ तीस, कितना, तीन सौ सत्तर, three seventy will be correct answer, three seventy option number third. यहां पे देखो फॉर्मूला बन रहा है क्या, A cube minus B, A cube plus B cube equals to A square minus A B plus B square. क्या होता है इसका फॉर्मूला होता है ए प्लस बी ब्रैकेट के अंदर A square plus minus A B plus B square, बट्टे में क्या है, बट्टे में A square minus A B plus B square. ये दोनों आपस में कट गए, आया क्या ए प्लस बी, मतलब इन दोनों को प्लस कर लेते हैं, इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, इक्वल्स टू वन। तो option number first will be correct answer. Clear है? आपको बोल रहा है इसमें अधिकतम मान कितना है, तो पहले हमें देखना पड़ेगा सारों के मान कितने हैं। इसका मान कितना हो जाएगा आपका, इसका मान हो जाएगा 49। ये क्या है, सात की घात दो, सात की घात दो की घात तीन बट्टे दो, ये कट गया, कितना हो गया टू थ्री फोर्टी थ्री। तो थ्री फोर्टी थ्री ये हो सकता है, ये नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट है। ठीक है, यहां पे बात हो रही है, ये क्या हो गया, सात की घात माइनस तीन और उसकी घात माइनस एक बट्टे तीन, तीन से तीन कट गया, माइनस से माइनस कट गया, सात की घात एक मतलब सात, तो ये भी हंड्रेड परसेंट नहीं होगा। अब ये क्या बोल रहा है, चौबीस सौ एक, चौबीस सौ एक क्या बोलता है, सात की घात चार, तो सात की घात चार और उसकी घात भी क्या हो गई, माइनस एक बट्टे चार, चार से चार कट गया, सात की घात माइनस एक। ठीक है, तो ये भी नहीं हो सकता, क्यों, सात की घात माइनस एक का मतलब एक बटे सात, ये सबसे न्यूनतम मान अगर पूछता तो ये हो सकता था। अधिकतम मान क्या होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। ये कह रहा है यहां पे दो की घात रूट के अंदर दो की घात एन, उसका मान दिया हुआ एक हजार चौबीस, तो यहां पे रूट के अंदर दो की घात एन और एक हजार चौबीस को क्या बोलते हैं, दो की घात दस, मतलब दो की घात एन का मतलब क्या हो गया, दो की घात बीस। ठीक है, मतलब n का मान यहां से हमारे पास n का मान आ गया, n बराबर कितना हो गया बीस। ये बोल रहा है तीन बीस बट्टे चार माइनस पांच, माइनस चार सॉरी। ठीक है, बीस बट्टे चार में से हम क्या करेंगे, चार माइनस करेंगे, तो चार माइनस करते हैं, बीस बट्टे चार कितना होता है पांच, पांच में से चार माइनस किया एक, तो तीन की घात एक कितना होता है तीन, तो option number first will be correct answers. X बराबर दो, x का मान दे रहा है दो और y का मान चार, तो यहां पे क्या हो गया दो बट्टे चार की घात दो माइनस चार, यहां पे क्या हो गया चार बट्टे दो की घात चार माइनस दो। ठीक है, ये हो गया। अब देखते हैं ये इसका सॉल्यूशन क्या आता है। ये एक बट्टे दो की घात माइनस दो, ठीक है, ये क्या हो गया दो की घात दो, ये एक बटे दो, तो यहाँ पे ये एक बटे दो को हम बोलेंगे दो की घात माइनस एक की घात माइनस दो प्लस दो की घात दो, ये क्या हो गया दो की घात दो प्लस दो की घात दो, कितना जाएगा आठ, आठ will be a correct answer. तो आठ कौन सा है, ऑप्शन नंबर सेकंड। दो की घात माइनस एम इंटू एक बटे दो की घात एम इक्वल टू चार, ये बोल रहे दो की घात माइनस एम इंटू दो की घात माइनस एम बराबर कितना, दो की घात माइनस दो, ठीक है। यहां से क्या हो गया दो की घात माइनस दो एम बराबर दो की घात माइनस दो, मतलब दो एम माइनस का दो एम बराबर माइनस का दो, तो एम का मान कितना आ गया एक आ गया। अब ये कह रहा है यहाँ पे मान रखो एक बट्टे चौदह, ठीक है, एम की जगह एक रखना है, चार की घात एक चार, चार का की घात एक बटे दो मतलब क्या हो गया दो हो गया, ठीक है। एक बट्टे पांच की घात एम मतलब पांच की घात माइनस एक कितना हो जाएगा पांच, ठीक है। तो एक बट्टे चौदह प्लस इंटू सात कितना हो गया दो बार एक बट्टे दो, वो करेक्ट आंसर होगा। तो option number first will be correct. पूर्ण वर्ग के साथ साथ पूर्ण घन है, ये आपके पूर्ण वर्ग है लेकिन पूर्ण घन नहीं है, ये पूर्ण घन है लेकिन पूर्ण वर्ग नहीं है, ये आपके पूर्ण घन है पूर्ण वर्ग नहीं है, ये पूर्ण वर्ग भी है पूर्ण घन भी है। तो option number fourth will be correct answer. A का न्यूनतम मान, ए का सबसे छोटा मान क्या होगा कि 90 को गुणा करने पे, 90 को गुणा करने पे देखो एक जीरो है मतलब दो जीरो से गुणा करना पड़ेगा, तो दो जीरो वाले चारों ऑप्शन सही है, ठीक है। और 9 को किससे गुणा करेंगे, 9 इंटू दो कोई वर्ग होता है क्या, नहीं होता। 9 इंटू पांच होता है क्या, नहीं होता है। 9 इंटू छह चौपन होता है क्या, नहीं होता। 9 इंटू तीन सत्ताईस होता है क्या, होता है। तो ये आपका option number second will be correct. ये बोल रहा है इसका घनमूल ज्ञात करो, ठीक है। तो पहले क्या बात करते हैं, ये आपका रूट दिया हुआ है सात दो नौ चार जीरो नौ छह, ऊपर चार जीरो लगा दिए और नीचे एक जीरो लगा दिया, ठीक है। अब एक जीरो से एक जीरो चला गया, कोई बड़ी बात नहीं है। फिर हम बात करते हैं, ऊपर चार जीरो थे, सॉरी ऊपर हमारे चार जीरो थे और नीचे हमारा एक जीरो था। ऊपर एक दो तीन चार, एक जीरो चला गया, चलो कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं सात सौ उनतीस का वर्गमूल कितना होता है, सात सौ उनतीस का होता है सत्ताईस, नहीं सात सौ उनतीस का वर्गमूल, वर्गमूल में वर्गमूल नहीं घनमूल चाहिए मुझे, घनमूल कितना हो जाएगा, ये सात सौ उनतीस किसका घनमूल होता है आपका, सात का, सॉरी नौ का, तो नौ आ गया। ये चार हजार छियानवे, चार हजार छियानवे का हम बात करते हैं घनमूल, ये किसका घनमूल होता है? अगर यहाँ पे देखते हैं तो किसका हो जाएगा आपका चार हजार छियानवे, चार हजार छियानवे, बारह का नहीं होता, तेरह का नहीं होता, चौदह का नहीं होता, ये सोलह का होता है, सोलह हो गया, ठीक है। सोलह इंटू सोलह इंटू सोलह करेंगे चार हजार छियानवे आ जाएगा, और इंटू आपका कितना हो गया दस, दो के टेबल से आठ बार, दो की टेबल से कितना हो गया पांच बार। तो पैंतालीस में जब आठ का भाग देंगे, forty five divided by eight, forty five में कितना हो गया फाइव टाइम्स, फाइव जीरो कितने टाइम्स सिक्स टाइम्स, टू जीरो कितने टाइम टू टाइम्स और फाइव, तो five point six two five, option number second will be correct answers. अब यहाँ पे ये अच्छा क्वेश्चन है, ये क्या बोल रहा है, घनमूल ज्ञात करो, तीन सौ तैंतीस का क्यूब प्लस तीन सौ तैंतीस का क्यूब प्लस तीन सौ चौंतीस का क्यूब माइनस तीन इंटू तीन सौ तैंतीस इंटू तीन सौ चौंतीस इंटू तीन सौ तैंतीस, ठीक है, ये ज्ञात करना है। इसके लिए सूत्र होता है एक, देखो क्या होता है, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C equals to A plus B plus C, one upon two A plus B plus C, फिर हमारा हो जाएगा ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर, ठीक है, ये सूत्र लगेगा। ए की जगह तीन सौ तैंतीस और बी की जगह क्या हो जाएगा आपका तीन सौ तैंतीस, सी की जगह क्या हो जाएगा तीन सौ चौंतीस, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, घनमूल के अंदर ये संख्या क्या है, पूरी की पूरी घनमूल के अंदर है, क्या हो गया तीन सौ तैंतीस प्लस तीन सौ तैंतीस प्लस तीन सौ चौंतीस, आगे हमने क्या लगा दिया वन अपॉइंट टू लगा दिया, और तीन सौ तैंतीस माइनस तीन सौ तैंतीस का स्क्वायर, तीन सौ तैंतीस माइनस तीन सौ चौंतीस का स्क्वायर प्लस तीन सौ चौंतीस माइनस तीन सौ तैंतीस का स्क्वायर, ठीक है, ये लगा दिया। तो यहां पे क्या हो जाएगा, क्यूब रूट, ये कितना हो जाएगा वन अपॉइंट टू, ये कितना हो जाएगा थाउजेंड, तीन सौ तैंतीस में से तीन सौ तैंतीस घटाया जीरो, तीन सौ तैंतीस में से तीन सौ चौंतीस घटाया माइनस एक, माइनस एक का स्क्वायर प्लस एक, तीन सौ तैंतीस में से तीन सौ चौंतीस में से तीन सौ तैंतीस घटाया एक, एक का स्क्वायर एक, तो एक प्लस एक कितना हो गया दो आ गया, दो, दो से दो कट गया। अब ये क्या बच गया हजार का, हजार का घनमूल, हजार का घनमूल कितना होता है दस, तो दस विल बी करेक्ट आंसर। तो दस कौन सा है, ऑप्शन नंबर थर्ड।
एक छात्र को एक संख्या में छह का भाग दिया और बारह जोड़ा, मतलब एक संख्या x थी उसमें छह का भाग दिया और बारह जोड़ना था, लेकिन उसने क्या किया, पहले बारह जोड़ दिया, x प्लस बारह कर दिया, फिर छह का भाग दिया और आंसर क्या मिला एक सौ बारह। तिरछी गुणा कर दो, वज्र गुणा कर दो, x प्लस बारह बराबर छह सौ बहत्तर। X का मान कितना आ गया छह सौ साठ। अब ये कह रहे हैं x इसका में भाग दे दो, छह सौ साठ में छह का भाग दिया प्लस बारह जोड़ दिया, कितना हो गया एक सौ दस प्लस बारह, कितना आ जाएगा एक सौ बाईस। तो एक सौ बाईस option number second will be correct. X plus एक बटे x का मान दिया हुआ है तीन, तो x क्यूब, इसके लिए हमें पता है इसके लिए क्या होता है, इसको, इसको हमने क्या कर दिया p कंसीडर कर दिया, तो सूत्र होता है p cube minus three p, तो थ्री का क्यूब कितना होता है twenty seven minus three into three कितना होता है नाइन, तो ट्वेंटी सेवन में से नाइन माइनस किया कितना हो जाएगा एटीन, तो option number third will be correct answers. ये बोल रहे हैं एक पचहत्तर लीटर विलयन में दूध और पानी का अनुपात कितना दिया हुआ है दो अनुपात एक, मतलब दिया हुआ है दूध और पानी कितना दो अनुपात एक, विलयन कितने का दिया हुआ है पिचहत्तर लीटर, x कर दो, x और x, मतलब हमारे पास आ गया दो x प्लस x बराबर कितना हो गया पिचहत्तर, यहाँ पे तीन एक्स बराबर कितना हो गया पिचहत्तर और x का मान कितना आ गया पच्चीस लीटर, x का मान पच्चीस है। अब ये कह रहा है पच्चीस मतलब दूध हमारे पास कितना है पचास लीटर, पानी कितना है पानी पच्चीस लीटर, ठीक है। अब ये कह रहा है कि ऐसा पानी कितना मिला दे कि ये आपका अनुपात एक अनुपात दो हो जाए, मतलब दूध तो एक बार मान लो फिक्स कर दिया, पानी क्या होना चाहिए दूध से दुगना, तो पानी कितना बढ़ जाएगा सौ लीटर, ठीक है। पानी कितना हो गया सौ लीटर, पहले कितना था पच्चीस लीटर, कितना बढ़ा दिया पानी पचहत्तर लीटर, इतना पानी हमने क्या कर दिया बढ़ा दिया, तो हमें क्या करना पड़ा पचहत्तर लीटर कौन सा ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या होगा करेक्ट। ओके, ये आपका मैथ्स का सॉल्यूशन था। Thank you.
नमस्कार दोस्तों, मैं आनंद। आज हम मैथ सब्जेक्ट का पेपर सॉल्यूशन करेंगे। यहाँ पे हमारे पास में क्वेश्चन नंबर 26 से कर रहे हैं हम क्वेश्चन। इसमें क्या है, क्वेश्चन नंबर 26 है कोडिंग एंड डिकोडिंग का। एक निश्चित कोड भाषा में M O U S E को P R U Q C लिखते हैं, तब S H I F T का कोड क्या होगा। तो अब यहाँ पे हम देख रहे हैं, इस पे सबसे पहले हम नंबरिंग कर लेते हैं। नंबरिंग करेंगे तो जैसे एम का नंबर क्या आएगा, एम का नंबर आ जाएगा 13, 15, 21, 19 और 5। यहाँ पे हमारे पास में 16, 18, 21, 17 और 3। मतलब हम देख पा रहे हैं यहाँ पे 13 प्लस 3, 15 प्लस 3 और एज इट इज, फिर 19 माइनस 2 और 5 माइनस 2। क्या हो रहा है? Plus three plus three as it is minus two minus two, तो 19 प्लस 3 22 यानी वी, और 8 और 3 K, I as it is, F minus two D और आई नहीं sorry T minus two R, यानी वी के आई डी आर क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 27। 27 में T R E A S N को R K W W I N X तथा पोल्ट्री को C N X Y K T लिखा जाता है। इस भाषा में नंबर को क्या लिखा जाएगा? तो यहाँ पे हमारे पास में क्या है, T R E A S O N को क्या लिख रहे हैं, R K W W I N X, यानी 14 plus 4 plus 4 minus 4 plus 4 minus 4 plus 4 minus 4 और प्लस 4। अपने पास में क्या है, प्लस 4 माइनस 4 का लॉजिक लग रहा है, तो हम क्या कर देंगे, N U M B E R में भी ये लॉजिक लगा देंगे, प्लस 4 माइनस 4, तो प्लस 4 क्या हो जाएगा, एन प्लस 4 18, 18 पे क्या आएगा आर यू यानी U 21, 21 minus 4 Q, 13 plus 4 Q और B minus 4 X E plus 4 I R minus 4 N, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, N I X Q Q R आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर 28, वेन आरेख से है, वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्ग के बीच का संबंध का सही निरूपण करता हो। तो हमें इसमें वेन आरेख बताना है, वाद्य यंत्र, पियानो और गिटार। तो हमारे पास में गिटार और पियानो दोनों क्या है, वाद्य यंत्र है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। अगला क्वेश्चन है, दी सारणियों के बीच सर्वश्रेष्ठ संबंध को दर्शाने वाले वेन आरेख का चयन कीजिए। हमें यहाँ पे वेन आरेख को बताना है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं विद्यार्थी, खिलाड़ी और लड़के, यानी कुछ की कंडीशन लगेगी यहाँ पे हमारे पास में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सेकंड। चलो अब हम क्वेश्चन देखते हैं अगला। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30। यहाँ पे हमारे पास में क्या लिखा हुआ है, प्लस का अर्थ है डिवाइड, माइनस का अर्थ है इनटू, डिवाइड का अर्थ है प्लस और इनटू का अर्थ है माइनस। तो हमारे पास में यहाँ क्या लिखा हुआ है, 36 minus 12 minus 4 plus 6 divide 2 into 3। तो यहाँ पे 6 divide 2 3, 3 into 3 9, 36 minus 12 plus 9, यानी आपका क्या आ जाएगा 29 आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं 31। इसमें क्या है, 6 या निम्नलिखित में से चिन्हों का कौन सा बदलाव समीकरण को संतुष्ट करेगा। हमें यहाँ क्या करना है, चिन्ह बदलने हैं, तो चिन्ह बदलेंगे तो हमारा आंसर आएगा। तो देखते हैं इसमें फर्स्ट ऑप्शन से 6 क्या करना है, डिवाइड को equal to 6 plus 8 equal to 4 minus 4, तो ये क्या हो जाएगा, ये 14 माइनस 14 इक्वल टू 0, 8 नहीं होगा, मतलब ये ऑप्शन नहीं हो रहा है। फिर हम देखते हैं डिवाइड तथा प्लस को, तो 6 divide 6 divide 8, 6 divide 8 plus 4 minus 4, तो यहाँ पे ये अपने पास में 3 2 यानी 3 बाई 4 प्लस 4, तो ये भी आपका क्या होगा, ये भी नहीं हो रहा है। फिर हम देखते हैं डिवाइड तथा माइनस, तो यहाँ पे अपने पास में क्या है, 6 plus 8 minus 4 minus 4 divide 4 equal to 8, 0 और 14 इक्वल टू 0, तो आपका ये भी नहीं हो रहा। अब हमारे पास में लास्ट ऑप्शन है फोर्थ ऑप्शन, यहाँ पे क्या है प्लस एंड माइनस, तो 6 minus 8 divide 4 plus 4, 2 plus 4, 6 minus 2 plus 4, यानी 6 plus 4 10 minus 2 equal to 8, मतलब आपका fourth option is correct answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 32। अपने पास में यहाँ क्या है 4, ये भी वही क्वेश्चन है, इसमें भी क्या करना है अपने को साइन इंटरचेंज करने, साइन बदलने हैं ये चिन्ह। तो यहाँ क्या है 4 पहला ऑप्शन से देखते हैं हम, four into three plus six divide two minus seven. यहाँ क्या है, three, four into three twelve plus three minus seven. तो अपने पास में यहाँ क्या आ जाएगा, fifteen minus seven equal to eight. तो आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, हमारे यहाँ पे क्या है, ये कैलेंडर का क्वेश्चन है। तो कैलेंडर के क्वेश्चन में हम देखें क्या पूछा है, छब्बीस नवंबर दो हज़ार आठ को सप्ताह का कौन सा दिन होगा। तो हमें यहाँ पे क्या करने पड़ेंगे, ऑड डे निकालने पड़ेंगे। तो ऑड डे निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ट्वेंटी सिक्स छब्बीस और चार आठ छः और दो डिवाइड बाई सेवन। तो इसको डिवाइड करेंगे हम यहाँ पे, ये छब्बीस और चार सत्ताईस, छब्बीस चार तीस, तीन दो, दो दो चार, आपके पास में क्या आ गए, चार आ गए। तो चार पे क्या हो गया, द्वितवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, बुधवार आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, उनचास विद्यार्थियों की एक कक्षा में नितिन की स्थिति प्रारंभ से अठारहवीं है, तो अंत से नितिन की स्थिति क्या होगी। यानी अपने को नितिन की स्थिति प्रारंभ से पता है और अंत से हमें स्थिति निकालनी है। तो टोटल कितने हो गए अपने पास में, फोर्टी नाइन है। तो हम फोर्टी नाइन प्लस वन माइनस अठारह, तो ये आ गया आपका थर्टी टू। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पैंतीस, ए बाएं से दसवां स्थान पे है पर है। ए क्या है, बाएं से दसवें नंबर पे है और बी दाएं से पंद्रहवें पे है। बी क्या है, दाएं से पंद्रहवें पे है, स्थान पर है। जब ए व बी आपस में अपना स्थान बदलते हैं, यहाँ पे कौन आ गया बी और यहाँ कौन आ गया ए है, तो ए की स्थान बाईं ओर से पंद्रहवा हो जाएगा, यानी ए का क्या हो जाएगा, बाईं ओर से पंद्रहवा स्थान हो जाएगा। तो बी की दाईं ओर से नई स्थिति बताइए, यानी बी की दाईं ओर से नई स्थिति बतानी है अपने को। तो यहाँ पे अपने पास में टोटल कितने हो गए, थर्टी माइनस वन यानी ट्वेंटी नाइन। अब हमें क्या करना है, बी की पोजीशन निकालनी है। बी की पोजीशन निकालने के लिए हम क्या कर देंगे, कितना है अपने पास में twenty nine total plus one minus दाएं, तो दाएं कितना हो गया अपने पास में बी की पोजीशन है 10, तो 30 माइनस 10 क्या हो जाएगा, 20 आपका आंसर हो जाएगा। चलो अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36। अपने यहाँ क्या है, लड़कों की एक पंक्ति में यदि ए बाईं ओर से 10वें स्थान पे है, ए क्या है बाईं ओर से 10वें स्थान पे है, बी दाईं ओर से, बी दाईं ओर से 9वें स्थान पे खड़ा है तथा आपस में अपना स्थान बदलने पे स्थान क्या किया इन्होंने, आपस में बदल लिया है, तो ए बाईं ओर से 15वें स्थान पे आ गया। क्या हो गया, ए बाईं ओर से क्या हो गया, 15वें स्थान पे आ गया। तो पंक्ति में लड़कों की संख्या बताइए, तो यहाँ पे हमें टोटल संख्या बतानी है, तो दायां प्लस बायां माइनस वन, तो 9 प्लस 15 माइनस 1 कितना हो गया, 23, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 23। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लड़कों की एक पंक्ति में यदि ए का स्थान बाईं ओर से 20वां है, ए का स्थान बाईं ओर से 20वां है तथा बी का स्थान दाईं ओर से 16वां है, बी का स्थान दाईं ओर से 16वां है, आपस में अपना स्थान बदलने पर आपस में क्या कर लिया इन्होंने, स्थान बदल लिया, तो ए का स्थान बाईं तरफ से 30वां हो गया, यानी ए का स्थान बाईं ओर से 30वां हो गया। तो पंक्ति में लड़कों की कुल संख्या बतानी है, तो वही इसमें करेंगे हम, दायां प्लस बायां minus one, thirty plus sixteen minus one, यानी thirty plus sixteen minus one, forty six minus one, forty five क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। निम्न प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द चुनिए। हमें क्या करना है इसमें संबंधित शब्द देखने, किलोग्राम, मीटर, टन, यानी किलोग्राम की छोटी यूनिट क्या है, मीटर है, वैसे टन की छोटी यूनिट क्या होगी, किलोग्राम। आपका आंसर किलोग्राम होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मोहन पश्चिम की ओर 5 किलोमीटर यात्रा कर रहा है, यानी मोहन क्या है, पश्चिम की ओर 5 किलोमीटर जा रहा है और बाएं मुड़कर 3 किलोमीटर जाता है, दाएं यानी बाएं मुड़कर 3 किलोमीटर चलता है, फिर दाएं मुड़कर 9 किलोमीटर चलता है, दाएं मुड़कर 9 किलोमीटर चलता है की यात्रा करता है, तब वह उत्तर की ओर 3 किलोमीटर जाता है और उत्तर की ओर क्या करता है वो 3 किलोमीटर यात्रा करता है। अब वह आरंभिक बिंदु यानी उसकी आरंभिक बिंदु ये है से कितनी दूरी पे है, तो 5 प्लस 9 14, 14 क्या आ गया आपका आंसर। अगला क्वेश्चन है, विजय अपने कार्यालय से चलना प्रारंभ करता है और उत्तर की ओर 4 किलोमीटर जाता है, उत्तर की ओर क्या करता है, 4 किलोमीटर जाता है, फिर वह दाएं मुड़ता है और 2 किलोमीटर चलता है, फिर दाएं मुड़कर 6 किलोमीटर चलता है, और फिर पुनः दाएं मुड़कर वह 2 किलोमीटर चलता है और 2 किलोमीटर और पुनः दाएं मुड़कर वो 2 किलोमीटर चलता है। मतलब ये यहां पहुंच गया, वापस स्टार्टिंग पोजीशन पे पहुंच गया। तो अब वह आरंभिक दूरी से कितनी स्थिति है, तो आरंभिक से किस कितनी दूरी पे है वो 0 किलोमीटर। आपका आंसर क्या हो जाएगा? 0। ओके, धन्यवाद।
Hello students, welcome to Techno Solution. हम फिजिक्स क्लास एट के लिए सॉल्यूशन कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर है 41। निम्न कथनों में से कौन सा किसी बल के लिए सत्य नहीं है? देखो, वस्तु के वेग में परिवर्तन कर सकता है, गति की दिशा को परिवर्तित कर सकता है, वस्तु के आकार को परिवर्तित कर सकता है, वस्तु को गति दे सकता है। तो ये जो पॉइंट्स हैं ये सभी क्या हैं, सही है। तो अपना ऑप्शन हो जाएगा कौन सा, सभी सत्य हैं, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बल की प्रबलता व्यक्त की जाती है। प्रबलता मतलब पावरफुल कौन सा है, तो हम किसके द्वारा व्यक्त करेंगे, बल के परिमाण द्वारा। नेक्स्ट आ जाएगा, किसी यदि एक रॉकेट को उपग्रह को कक्षा में स्थापित करने के लिए प्रक्षेपित किया जाता है तो रॉकेट द्वारा प्रक्षेपण स्थल को छोड़ते ही इस पर कार्यरत बल होगा। तो इस कंडीशन में देखो, रॉकेट जब ऊपर जाएगा तो यहाँ से ये क्या करना शुरू करेगा, ट्रेवल करना शुरू करेगा, तो यहाँ से क्या निकलेंगी, गैसेज। तो यहाँ से निकलता है एक प्रणोद बल। जो प्रणोद बल है वो गैसेज नीचे जाएंगे एक्शन रिएक्शन फोर्स के रूप में, ऊपर कौन जाएगा, क्रिया प्रतिक्रिया रूप में रॉकेट ऊपर जाएगा। तो यहाँ एक प्रणोद बल कार्य करता है, साथ में जो रॉकेट का भार है वो किधर काम करेगा, नीचे की ओर, एम जी। इसका मतलब है कौन से काम करेंगे, ये दोनों बल ही यहाँ पर काम करेंगे। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सबसे न्यून होता है? सबसे कम जो बल होता है, घर्षण बल होता है, वो किस टाइप का होता है, सबसे कम होता है लोटनी बल। नेक्स्ट आ जाएगा, एक भारी लकड़ी के ब्लॉक को ले जाने का आसान तरीका होता है। देखो यहाँ ट्रॉली में क्या होते हैं, व्हील्स होंगे तो आराम से रोलिंग मोशन होगा और आराम से सबसे कम फ्रिक्शन द्वारा हम ले जा पाएंगे, तो ट्रॉली पर रख करके सबसे आसानी से जाता है। नेक्स्ट आएगा, एक प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता कहलाती है। आभासी प्रतिबिंब जो होता है उसके लिए कहा जाता है कि हम उसको किस पे नहीं ला सकते, स्क्रीन पे नहीं ला सकते, पर्दे पर नहीं लाया जा सकता। तो यहाँ ऑप्शन आ जाएगा कौन सा, आभासी। नेक्स्ट है, एक निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति दूर बिंदु आंख के सामने। देखो ध्यान से क्वेश्चन करना है, निकट दृष्टि दोष है इसका मतलब इसको पास का तो साफ दिखता है, दूर का साफ नहीं दिखता है। तो इसका मतलब है हम कौन सा लेंस काम में लेते हैं इस कंडीशन में, अवतल लेंस काम में आता है। अवतल लेंस के दो ऑप्शन अपने पास हैं। यहाँ पे ये कह रहा है कि 80 सेंटीमीटर दूर तक दिखाई देता है, इसका मतलब 80 सेंटीमीटर अपना जो यहाँ दूर दृष्टि दूर तक का दिखना चाहिए था इनफाइनाइट का, वो कहाँ आ चुका है, 80। तो इस कंडीशन में इसके लिए फोकल लेंथ जो है अपने लिए आएगी कितनी, F is equal to X। हम जो इसका दूर पॉइंट है, फार पॉइंट है, वो यहाँ आ जाएगा एक्स। तो इस कंडीशन में फोकल लेंथ उसकी कितनी चाहिए हमें अवतल दर्पण की, अवतल लेंस की, वो होगी कितनी, 80 सेंटीमीटर। अब फोकल लेंथ हमें दे दी है 80 सेंटीमीटर आएगी, तो हम निकालेंगे इसकी पावर। पावर आ जाएगी कैसी, सबसे आसान काम वन अपॉन एफ, यानी हंड्रेड अपॉन एफ सेंटीमीटर में दिया था तो हम एफ एफ को रख देते हैं, कितना आ जाएगा 1.25 डायप्टर। अब साथ में यहां देखो ये लेंस कैसा है, कॉन्केव है तो कैसा आएगा, नेगेटिव, तो ये अपना आंसर हो जाएगा कौन सा, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट है, जल में ऊष्मा संचरण की मुख्य विधि होती है, जो मेन विधि होती है जिससे पानी गर्म होता है वो होता है क्या, आप यहां से इसको गर्म कर रहे हैं तो यहां से संवहन धाराएं बनती हैं, नीचे का गर्म पानी ऊपर चला जाता है, ऊपर से ठंडा कहाँ जाता है, नीचे, ये होता है संवहन। नेक्स्ट आ जाएगा, चिकित्सकीय तापमापी के प्रेक्षण की परास होती है, यानी जो क्लिनिकल थर्मोमीटर होता है उसकी रेंज पूछी है कि वो कितने तक काम करता है, तो वो उस पर रेंज जो आती है वो कितनी आती है, 35 degree to 42 degree centigrade. Next आ जाएगा, दो क्रमागत श्रृंग व गर्त के मध्य की दूरी होती है, लेमडा इसमें वेवलेंथ दे रखा है, लेमडा आ जाएगा यहां से इस तरह, ये श्रृंग और गर्त है अपने, ये श्रृंग है, यहाँ श्रृंग है, ये जो दूरी होती है क्या होती है, लेमडा होती है। यहां से एक श्रृंग यहाँ और ये जो गर्त है इसके बीच की दूरी पूछी है तो इसकी हाफ हो जाएगी, ये ये कितना आ जाएगा, लेमडा बाई टू। ये अपना सॉल्यूशन था, आशा करता हूँ बहुत अच्छा पेपर आपने दिया होगा।
नमस्कार साथियों, मैं Vikas Agarwal, team chemistry CLC। आज हम लोग बेटा क्लास एट्थ का टेक्नो 2024 का सॉल्यूशन देखेंगे। इसमें क्वेश्चन नंबर 51 हमारा इस प्रकार है कि किसी रासायनिक अभिक्रिया से गर्म करके ठंडा करके विद्युत अपघटन द्वारा तोड़ा नहीं जा सकता, जिसे ब्रेक नहीं कर सकते। तो बेटा ब्रेक नहीं करने के लिए ऑप्शन चेक करते हैं, जैसे पहला NaCl, इसको तो हम आराम से ब्रेक कर सकते हैं Na प्लस और Cl माइनस आयन में, तो ये ऑप्शन नहीं आएगा। मिश्रण मतलब दो या दो से अधिक पदार्थों का कॉम्बिनेशन है, मिश्रण है, इजीली ब्रेक कर सकते हैं। यौगिक को हम इजीली ब्रेक कर सकते हैं, लेकिन क्या कभी किसी तत्व को ब्रेक कर सकते हैं क्या? एलिमेंट तो एक ही सिंगल एलिमेंट है, उसे हम ब्रेक नहीं कर पाएंगे, और जब ब्रेक नहीं कर पाएंगे तो इसका आंसर क्या आएगा बेटा अपना थर्ड। अगला क्वेश्चन है, धातु की अम्ल से अभिक्रिया करने पर कौन सी गैस मुक्त होती है? कौन सी गैस मुक्त होती है? सीधा सा क्वेश्चन है कि जब हम धातु की अम्ल से अभिक्रिया करवाते हैं तो यहाँ पे दो चीजें बनती हैं बेटा, एक होता है मेटल का सॉल्ट यानी कि धातु का लवण, और साथ में जो गैस निकलती है वो कौन सी बेटा, हाइड्रोजन, जो कि हमको फोर्थ ऑप्शन में गिवन है। रासायनिक क्रियाशीलता का बढ़ता हुआ सही क्रम है। बढ़ता हुआ सही क्रम का मतलब आपको यहाँ पे ये चेक करना है कि कौन सी मेटल की रिएक्टिविटी का क्रम क्या होगा। तो बेसिकली यहाँ पे हम ये चेक करते हैं कि जब मेटल की रिएक्टिविटीज के बारे में आपको बता रहा हूं कि मेटल की रिएक्टिविटी लाइक जैसे कि लिथियम, Potassium, barium, calcium, sodium, magnesium, aluminium, manganese, zinc, chromium, iron, cadmium, cobalt, nickel, tin, lead. इनसे हमारा काम चल जाएगा। जो ऑप्शन में हमको गिवन है उनसे चार ऑप्शन गिवन है बेटा, जिंक, आयरन, मैग्नीशियम और पोटेशियम, चार मेटल हमको गिवन है। और ये जो मैंने यहाँ पे सीरीज बनाई है ये धातुओं की क्रियाशीलता का घटता हुआ क्रम मैंने यहाँ पे लिखा है। जो हमको चार मेटल में गिवन है मैं उन पर सर्कल कर रहा हूँ, जैसे कि पोटेशियम एक गिवन है हमको बेटा, इसमें मैग्नीशियम एक गिवन है हमको, इसमें जिंक, और एक गिवन है हमको इसमें आयरन। तो सीधा सा दिख रहा है बेटा पोटेशियम हाईली रिएक्टिव दिख रही है, उससे कम रिएक्टिव है आपके मैग्नीशियम, उससे कम रिएक्टिव है जिंक, उससे कम रिएक्टिव है आयरन। तो सबसे जो ज्यादा रिएक्टिव है वो कौन सी है? पोटेशियम, उससे कम मैग्नीशियम, फिर कम जिंक, उससे भी कम आयरन। तो कौन सा ऑप्शन बनेगा? Fourth option. अगला है बेटा, ज्वाला के किस भाग का उपयोग सुनार सोने और चांदी को पिघलाने के पिघलाने के लिए करता है? अब सोने और चांदी को पिघलाने के लिए किस पार्ट का उपयोग करता है? तो किस पार्ट का उपयोग करता है से मतलब हमको यहाँ पे ये देखना पड़ेगा कि आखिर मेल्टिंग करने वाला पार्ट, मतलब हमको उसमें ये चेक करना है कि कौन से वाले पार्ट की जो एनर्जी है वो मैक्सिमम होती है। कौन से की होती है बेटा? बाहरी क्षेत्र की। सिंपल सा क्वेश्चन, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। कौन सी इकाई ईंधन दक्षता के कैलोरी मान को दर्शाती है? सिंपल क्वेश्चन, किलोजूल प्रति किलोग्राम। कोयले को बंद कमरे में जलाने पर उत्पन्न होने वाली गैस कौन सी होती है बेटा? कार्बन मोनोऑक्साइड। कोयला मतलब सी, बंद कमरा मतलब ऑक्सीजन की कमी, और ऑक्सीजन की कमी में जब आप कार्बन को जलाओगे तो गैस कौन सी निकलेगी बेटा यहाँ पे? Carbon monoxide. निम्न में से सही कथन का चयन कीजिए। पहले तो मैं आपको ये बताऊं थोड़ा सा कोल और कोक, क्योंकि यही गिवन है हमको ऑप्शन में। तो कोल और कोक में डिफरेंस किस चीज का है? बेसिकली हम ये बोलते हैं कि जो कोल है इसका मतलब ये अशुद्धियों वाला कोयला, ऐसा कोयला जिसमें अशुद्धियों की मात्रा ज्यादा होती है। किसके कंपेयर में? कोक के कंपेयर में। तो साहब कोक क्या होता है फिर कि कोक हम बोलते हैं जनरली कार्बन की शुद्ध रूप, कार्बन का जो शुद्ध रूप है उसे हम कोक बोलते हैं, प्योर फॉर्म ऑफ कार्बन। अब देखो इसमें इंप्योरिटी ज्यादा है, इसमें इंप्योरिटी नहीं है, तो इंप्योरिटी ज्यादा होंगी तो उसकी डेंसिटी बढ़ेगी, और डेंसिटी बढ़ेगी तो यही पूछा है कि कोयले का यानी कोयल का घनत्व कोक की तुलना में क्या होता है बेटा? ज्यादा होता है। सेकंड ऑप्शन। पेट्रोलियम पदार्थ कौन सी चट्टानों से मिलता है? सिंपल क्वेश्चन, अवसादी चट्टान है, याद करने का क्वेश्चन। कौन हरित गृह प्रभाव नहीं दर्शाती? तो नहीं दर्शाती वाला बेटा कौन सी? नाइट्रोजन। एंड लास्ट क्वेश्चन, कौन सा प्रदूषक जैव अनिम्नीकरणीय है? जैव अनिम्नीकरण का मतलब क्या? जो कि बायोलॉजिकली डिग्रेड नहीं होता, नेचुरली डिग्रेड नहीं होता, तो वो उसका आंसर कौन सा है बेटा? डीडीटी। ये अपना केमिस्ट्री का सॉल्यूशन था, काफी आसान सा पेपर था। थैंक यू, जय CLC.
वेलकम दोस्तों, मैं सुबोध शर्मा CLC Sikar.
Tecno 24 के बायोलॉजी के एट्थ क्लास के सोल्यूशन से अपन स्टार्ट कर रहे हैं। तो अपना बायोलॉजी का सोल्यूशन है, उसके अंदर फर्स्ट क्वेश्चन है एट्थ क्लास की अपन बात कर रहे हैं। तो एट्थ क्लास के अंदर सिक्सटी फर्स्ट नंबर का जो क्वेश्चन है वो है, किस फसल को शुष्क एवं ठंडे, पहला क्या पॉइंट है, शुष्क एवं ठंडे वातावरण की आवश्यकता होती है। तो देखो अपने पास में ऑप्शन चार है, रबी है, खरीफ है, जैद है और उपरोक्त सभी हैं। तो देखो जहां पर शुष्क और ठंडे की बात आती है that means वो फसल ग्रो करती है कौन से टाइम पर, वो फसल ग्रो करती है नवंबर से मार्च के बीच में, नवंबर टू मार्च के बीच में। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा rabi crops. Rabi crops is the correct answer of question number 61। इकसठवें क्वेश्चन का जो पहला आंसर होगा वो होगा रबी। नेक्स्ट, अब देखिए रानी, एक लड़की है, इसका नाम रानी है, उसके पास एक उबड़ खाबड़, एक असमतल भूमि है जिसमें पानी की कमी थी। सिंचाई के लिए वह कौन सी प्रणाली अपना सकती है? देखो तो अपने पास में चार ऑप्शन है। पहला कौन सा है? फवारा। दूसरा कौन सा है? दूसरा है नहर सिंचाई। तीसरा कौन सा है? फर्टिगेशन। चौथा कौन सा है? हैंडपंप। नहर से तो पॉसिबल हो नहीं सकता, फर्टिगेशन से भी पॉसिबल नहीं है, हैंडपंप से पॉसिबल नहीं है। और इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? फवारा प्रणाली के द्वारा रानी अपने उबड़ खाबड़ असमतल भूमि को क्या कर सकती है? पानी की सिंचाई कर सकती है। नेक्स्ट, एक कक्षा चर्चा में तीन छात्रों ने निम्नलिखित कथन दिए। देखो पहला क्या है? उर्वरक रासायनिक पदार्थ होते हैं जो एक विशेष पोषक तत्व से भरपूर होते हैं। ठीक है, शिक्षा कह रही है जितने भी उर्वरक रासायनिक तत्व होंगे वो क्या होते हैं, उनके अंदर पोषक तत्व भरपूर होते हैं। रितेश क्या कह रहा है कि उर्वरक मिट्टी की जल धारण क्षमता क्षमता को बढ़ाता है। अभिषेक, अधिक मात्रा में उर्वरक का उपयोग मिट्टी को अधिक ह्यूमस प्रदान करता है। तो इसका जो आंसर होगा, पहली बात तो क्या है इसमें कहा किस किस छात्र के कथन गलत हैं, अपन को गलत कथन बताने हैं, अपन को सही कथन नहीं बताने। क्या बताने हैं? अपन को गलत कथन बताने हैं। तो गलत कथन किस किस का होगा? रितेश और अभिषेक का हो गया, क्योंकि रितेश ने क्या बोला, उर्वरक मिट्टी की जल धारण क्षमता को बढ़ाते हैं, बढ़ाते नहीं है। और दूसरा अभिषेक, अभिषेक कह रहा है कि उर्वरक का उपयोग मिट्टी की अधिक ह्यूमस ह्यूमस प्रोवाइड करवाता है, ह्यूमस प्रोवाइड बिल्कुल भी नहीं करवाता है। नेक्स्ट, तो इसका सही आंसर कौन सा हो गया? रितेश और अभिषेक। नेक्स्ट देखते हैं। उसके बाद में शिराओं की भित्ति धमनियों के जितनी मोटी नहीं होती, क्यों? क्योंकि बेटा रुधिर दाब कम होने की वजह से, किसकी वजह से? रुधिर के प्रेशर के कम हो जाने की वजह से जो भित्तियां होती हैं उनकी मोटाई क्या हो जाती है? कम हो जाती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसके कारण गर्म मौसम में पौधे मुरझा जाते हैं? अब देखो कौन से मौसम की बात कर रहा है ये? गर्म मौसम। गर्म मौसम मतलब है समर की बात कर रहा है, समर सीजन की बात कर रहा है। और समर सीजन के अंदर ट्रांसपिरेशन तो हो जाएगा ज्यादा, जिसको अपन क्या बोलते हैं वाष्पोत्सर्जन, ये तो हो जाएगा ज्यादा और अवशोषण होगा कम। तो इस वजह से वाष्पोत्सर्जन के अधिक और अवशोषण के कमी की वजह से आपके जो पौधे होंगे वो क्या, क्या हो जाएंगे, मुरझा जाएंगे। तो इसका आंसर कौन सा हो गया? पहला। नेक्स्ट, उसके बाद में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा सत्य कथन? अपन को जो सही है उसको टिक लगाना है। तो देखो अपन एक एक करके ऑप्शन पढ़ते हैं। जैसे कि पहला है फुफ्फुसीय धमनी हृदय से रक्त ले जाती है, इसे धमनी कहा जाता है, न कि सीरा। बिल्कुल सही बात है, दैट इज ट्रू। यह कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त को फेफड़ों तक पहुंचाती है, बिल्कुल सही बात है। फुफ्फुसीय धमनियां क्या करती हैं? कार्बन डाइऑक्साइड रक्त को फेफड़ों तक पहुंचाने का काम करते हैं, यह बात भी सही है। फुफ्फुसीय शिरा ऑक्सीजनित रक्त को फेफड़ों से हृदय तक पहुंचाते हैं, यह बात भी सही है, यह बात भी सही है। तो इसके लिए आपका जो सही आंसर होगा इसका वो क्या होगा? चौथा, सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट, मनुष्य में प्रजनन की विधि। मनुष्य में प्रजनन होता है बेटा रिप्रोडक्शन, और मनुष्य मतलब ह्यूमन। ह्यूमन बींग्स के अंदर जो रिप्रोडक्शन की जो प्रोसेस होती है उसको अपन क्या बोलते हैं? लैंगिक जनन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? जल लैंगिक जनन। ना ही तो द्विविखंडन, ना ही संयुग्मन और ना ही अंतःबीज निर-, निर्माण। इसका सही आंसर कौन सा होगा? लैंगिक जनन। भ्रूण में परिवर्तन के बाद लार्वा से वयस्क, क्या पूछ रहा है ये? भ्रूण में परिवर्तन के बाद में लार्वा से वयस्क में परिवर्तन की श्रृंखला को क्या कहता है, क्या, क्या, क्या कहा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है वृद्धि, सेकंड और जीर्णता, थर्ड ऑप्शन पुनरुद्भवन और लास्ट है कायांतरण। जब अपन किसके अंदर, अपन मेंढक के अंदर, मेंढक तो फ्रॉग या फिर कैटरपिलर या फिर बटरफ्लाई के अंदर अपन देखते हैं तो उनके अंदर कायांतरण होता है। लार्वा से क्या बन जाता है? वयस्क का फॉर्मेशन हो जाता है, वयस्क बन जाता है, उसको अपन क्या बोलते हैं? कायांतरण बोलते हैं। और इंग्लिश में इसको बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस बोलते हैं। क्या बोलेंगे? मेटामॉर्फोसिस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु, जीवाणु का मतलब होता है बैक्टीरिया, किसके क्या होता है मतलब? ये होता है बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के द्वारा होता है। तो इसमें पहला क्या है? पहला तपेदिक है, दूसरा कौन सा है? हेपेटाइटिस बी है, तीसरा कौन सा है? मलेरिया है, चौथा कौन सा है? आपका पोलियो है। हेपेटाइटिस बी और पोलियो होते हैं वायरस के थ्रू। किसके थ्रू होते हैं? विषाणु के थ्रू। क्या होते हैं? विषाणु। और जो मलेरिया होता है वो होता है किसके थ्रू? प्रोटोजोआ के थ्रू। किसके थ्रू? प्रोटोजोआ। तो बचा कौन सा? बचा आपका तपेदिक। तपेदिक कौन सा होगा? तपेदिक इसका सही आंसर है जो होता है किसके थ्रू? बैक्टीरिया के थ्रू होगा। नेक्स्ट, उसके बाद में लास्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ, कौन सा पदार्थ किस जीव द्वारा सूक्ष्म जीवों के प्रसार को रोकने का काम करने के लिए उत्पादित होता है, उत्तरदायी होता है, सॉरी। तो सूक्ष्म जीवों के प्रसार को रोकने के लिए अपनी मानव शरीर के अंदर एक होती है, इसको अपन क्या बोलते हैं, प्रतिरक्षा तंत्र होता है। उस प्रतिरक्षा तंत्र के अंदर प्रतिरक्षी होते हैं जो कि क्या करते हैं, अपनी बॉडी को क्या करते हैं, एंगल्फ पार्टिकल से बाहर से आने वाले जितने भी पार्टिकल्स हैं, चाहे वो प्र-, प्रोटोजोआ हो, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वो वायरस हो, किसी के थ्रू भी अपनी बॉडी को क्या करते हैं, इम्यून पावर देते हैं, अपनी बॉडी को रक्षा, रक्षा देते हैं। उसको अपन क्या बोलते हैं, प्रतिरक्षा बोलेंगे। क्या बोलेंगे, प्रतिरक्षा। तो इसका आंसर क्या हो गया, प्रतिरक्षा, या फिर इनको अपन क्या बोल देंगे, एंटीबॉडीज बोल देंगे। Okay, thank you.